देखो डियर, ये है आपका सिलेबस और इस बार आपको पता है ना मैंने इस सिलेबस में का डिजाइन कहो या ये कहो डियर उसको चेंज किया है ताकि जब जब अब आपके बैच में ये सिलेबस अपलोड कराऊंगा मैं, ठीक है, जब जब आपको ये सिलेबस का पहला पेज दिखेगा आपको ये याद आएगा कि आपको खूब ढेर सारी मेहनत करनी, चाहे आप CDS की बात करें रैंक वन रैंक टू, ठीक है, आप CGL की बात करें रैंक वन, ठीक है, आप CHSL की बात करें डियर, ये सारे के सारे स्टूडेंट्स हैं, रैंक होल्डर्स हैं। अब आपको भी रैंक होल्डर बनना है, जी जान लगा के पढ़ना है। इसलिए मुझे आइडिया है क्यों ना जो पहला पेज है वो इन स्टूडेंट्स का बनाया जाए और मैनी मोर में अब आपकी पिक आएंगी अगले साल। तो अगले साल के सिलेबस में मैं चाहूंगा मेरे दोस्त कि आप लोग जो है यहां पर अपने पिक लगवाएं, ठीक है। चलिए, ये 2024 का है। तो अब हम अगर मैं आपको जो दिखाना चाह रहा हूं वो दिखाना ये चाह रहा हूं कि Grammar सेक्शन जब हम देखते हैं ना डियर, तो हमें एक नाउन टॉपिक लिखा हुआ नजर आता है, वो ये है, वो एक नाउन टॉपिक लिखा हुआ नजर आता है जो कि ये है। लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे रिलेटेड ये सारे टॉपिक हैं। ये एक ऐसा टॉपिक होता है जिससे रिलेटेड ये सारे टॉपिक्स होते हैं। बाकी आप कोई भी टॉपिक पढ़े, सपोज हमें टेंस पढ़ना है, टेंस पढ़ने के लिए इनकी कोई जरूरत नहीं, आप टेंस समझना स्टार्ट कर दोगे, पहली क्लास से आपको टेंस समझना स्टार्ट आ जाएगा। आप प्रोनाउन पढ़ रहे हो, आप प्रोनाउन पढ़ो, आपको समझ आ जाएगा। लेकिन नाउन में क्या होता है डियर, ये जो पहले छह टॉपिक हैं ये नाउन से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ते चले जाते हैं आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की आइडेंटिफिकेशन क्लियर होती चली जाएगी और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग वे से। आप सेंटेंस फॉर्मेशन सीखोगे, आप सीखोगे क्लोज क्या होता है, आप सीखोगे फ्रेज क्या होता है, आप सीखोगे वर्ड फॉर्मेशन कैसे तैयार होती है। तो ये सारी चीजें भी इसी टॉपिक से रिलेटेड बेटा खत्म होंगी। इसीलिए जब मैं नाउन पढ़ाता हूं तो नाउन मेरा अच्छा खासा वक्त लेके जाता है, अच्छी खासी नंबर ऑफ क्लासेस लगती है। मैं वैसा टीचर नहीं हूं बेटा जो दो चार क्लास में नाउन खत्म करके बोले नाउन खत्म, बल्ले बल्ले बल्ले, बच्चा बेचारा सोच रहा है कहां का नाउन खत्म यार, ये तो हुआ ही नहीं कुछ, दो चार क्लास में खत्म करा दिया। ऐसा नहीं है, नाउन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत शानदार टॉपिक है। आपका नाउन जो है आपका इंग्लिश का बेस भी तैयार करेगा, ये छह टॉपिक भी तैयार करेगा। इसलिए my dear student जितने भी टॉपिक हम आगे पढ़ेंगे वो आगे की बातें हैं, लेकिन नाउन एक ऐसा टॉपिक है जो अपने आप में इनसे भी रिलेट करता है। इसीलिए मैं ये कहूंगा कि नाउन के साथ साथ मैं आपको ये सारी चीजें बता के चलूंगा, तब जाके हमारे ये टॉपिक्स खत्म होंगे। तो ये छोटे छोटे टॉपिक हैं जो नाउन टॉपिक में ही मैं हेडिंग डाल के आपको समझाता चलूंगा। जैसे बेटा नाउन क्लॉज भी होती है, नाउन फ्रेज भी होती है, ठीक है, तो मुझे फ्रेज भी बताना पड़ेगा क्या है, क्लोज भी बताना पड़ेगा क्या है। सेंटेंस में नाउन सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का काम करेगा तो मुझे सेंटेंस फॉर्मेशन भी बतानी पड़ेगी। नाउन कैसे पहचानोगे तो मुझे उसकी आइडेंटिफिकेशन भी बतानी पड़ेगी।
ठीक है, कैसे एक नाउन नाउन का भी काम कर सकता है, वर्ब का भी काम कर सकता है, तो एक ही word different parts of speech में यूज हो जाएगा, मुझे वो भी आपको बता के चलना पड़ेगा। ठीक है, इसीलिए इसीलिए इस टॉपिक को आप बहुत अच्छे से शानदार तरीके से सीखेगा डियर। और जिस तरीके से पुत्र मेरे स्टूडेंट्स ने यहाँ अपना परचम लहराया है, इसलिए मैंने एक छोटी सी मोटिवेशन के लिए आपके लिए लाइन लिखी है पुत्र। अब सिलेक्शन की बारी आपकी है, अब आपका गुरु ये आपको सिलेक्शन दिला के रहेगा। चलना, पेन कॉपी आप तैयार कर लो, मेरे साथ साथ शानदार तरीके से कॉपी कीजिएगा। ले मां सरस्वती का नाम और स्टार्ट करते हैं बेटा अपना ये शुभ कार्य। पहला, आप इसमें जो टॉपिक लिखेंगे वो लिख लेंगे नाउन, या यहां पर सिंपल ये लिख दो बेसिक पार्ट। बेसिक पार्ट पहले एक बार ध्यान से भाई बेसिक पार्ट को देख लो, वरना मैं डायरेक्ट नाउन चालू करूंगा कुछ भी समझ नहीं आएगा ठीक है। पहले एक बार बेसिक पार्ट को बहुत शानदार तरीके से समझ लीजिए, ठीक है। <clears throat> देखो मेरे दोस्त, देखो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं अपनी इंग्लिश लैंग्वेज की, अगर हम बात करते हैं अपनी इंग्लिश लैंग्वेज की, तो आपको यह समझ आएगा सर इंग्लिश अपने आप में क्या है, लैंग्वेज है, भाषा है। क्या है बेटा, इंग्लिश अपने आप में लैंग्वेज है, भाषा है। हमने बोला बिल्कुल जी, ठीक है, बिल्कुल बेटा पहली क्लास जरूर देख लें, जो नए बच्चे जुड़े हैं ना कल की क्लास वो जरूर देख लें छुटकू, ठीक है, जरूर से जरूर देख लें, वरना आपको समझ नहीं आएंगी चीजें कि कैसे है। तो हम क्या कर रहे हैं बेटा, ग्रामर, और शाम को छह बजे हम क्या करेंगे बेटा, वोकैब, है ना, ग्रामर वोकैब। फिर आफ्टर सम टाइम मैं आपको क्या कराऊंगा, कॉम्प्रीहेंशन। तो इंग्लिश को तीन चीज में बांटना है बेटा, क्या है ग्रामर, क्या है वोकैब, क्या है कॉम्प्रीहेंशन। बेटा अभी हम क्या कर रहे हैं, ग्रामर। शाम को छह बजे क्या करेंगे, वोकैब। फिर आफ्टर सम टाइम क्या करेंगे, कॉम्प्रीहेंशन। बहुत अच्छे से तीनों के अलग आपको नोट्स मिलेंगे प्रॉपर, और अलग ही आपको देखना है, ठीक है ना। चलिए मेरे दोस्त, तो इंग्लिश अपने आप में क्या है, लैंग्वेज है। बेटा लैंग्वेज कहां से आई है, अब जरा बात को बड़े ध्यान से सुनिएगा। लैंग्वेज कहां से आई है? आपने बोला सर लैंग्वेज अपने आप में बनी है साउंड से। लैंग्वेज अपने आप में बनी है किससे बेटा, साउंड जो हम बोलते हैं। लैंग्वेज अपने आप में साउंड से बनी। साउंड्स आपको पता है कितनी होती हैं? साउंड्स होती हैं बेटा टोटल अगर साउंड्स की बात हम करते हैं तो वो होती हैं 44 साउंड्स। कितनी साउंड्स होती हैं? 44 साउंड्स होती हैं, पता है आपको। भाषा में साउंड्स को क्या कर दिया गया बेटा, दो पार्ट में बांट दिया गया। जैसे जब हम बोलते हैं तो हम कोई ना कोई उच्चारण करेंगे शब्द का, कोई ना कोई किसी शब्द का कुछ ना कुछ उच्चारण करेंगे। जैसे मैंने बोल दिया आपको, ये बोल के देखो स, तो आप बोल रहे हो स, ऐसा बोल रहे हो ना। फिर मैंने बोला चलो सपोज करो, आपने बोला रे, मैंने बोला रे बोलो रे, तो देखो टंग का यूज हो रहा है, स खाली बोल रहे हो रे, टंग का यूज हो रहा है। इस तरीके से आपने डिफरेंट डिफरेंट साउंड्स बनाई है बेटा। जैसे हमने हिंदी भाषा में भी बनाई ना, क ख ग घ, आप बोलते थे बचपन में ए अनार आम, वो साउंड्स थे जिनको आप ऐसे याद करते थे, ठीक है बेटा।
तो वही साउंड्स इंग्लिश में बनाई गई हैं और कितनी साउंड्स होती हैं? 44 टोटल नंबर ऑफ साउंड्स होती है। 44 टोटल नंबर ऑफ साउंड्स होती हैं जो इंग्लिश भाषा में यूज की जाती है। इंग्लिश की बात कर रहे हैं बेटा, अब हिंदी की नहीं, हम इंग्लिश भाषा की बात कर रहे हैं। 44 साउंड्स। फिर उन साउंड्स को क्या किया गया, दो टाइप में बांट दिया गया। एक साउंड को बोला गया वावल साउंड्स, बचपन से देख रहे हो आप। एक साउंड को बोला गया बेटा कॉन्सोनेंट साउंड्स। एक को क्या बोला गया? वावल साउंड्स, और एक को क्या बोला गया? कॉन्सोनेंट साउंड। साथ साथ कॉपी करना बेटा। एक को बोला गया वावल साउंड्स और एक को बोला गया कॉन्सोनेंट साउंड्स। कॉन्सोनेंट साउंड्स, तो एक को वावल साउंड्स और एक को कॉन्सोनेंट साउंड्स बोल दिया गया। दो अलग अलग डिवाइड कर दिया चीजों को हमने लोग के सर। जो अब वावल साउंड्स होती है ना बेटा, वो टोटल होती है ट्वेंटी, पता है आपको। और ये जो कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं ये होती है ट्वेंटी फोर है सर। हमने तो पांच पढ़ी है वावल साउंड्स, वो पांच साउंड्स नहीं होते, वो लेटर होते हैं बेटा। वावल लेटर्स जो ए ई आई ओ यू आपने पढ़ा है बेटा, वो वावल लेटर्स होते हैं, साउंड्स नहीं। साउंड <coughs> ये ठीक की साउंड थी, सॉरी। <laughs> तो साउंड्स जो होती हैं वो ट्वेंटी होती हैं, जो कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं ट्वेंटी फोर। सर इसको कॉन्सोनेंट और वावल साउंड्स में कैसे बांटा है, ध्यान से सुनो। जब आप बोलते हो तो देखो आपको यहां दिख रही है आपकी वोकल कॉर्ड, बेटे इस कॉर्ड को वोकल कॉर्ड बोलते हैं। देख रहे हो ये स्विच है यहां पर, दबा के देखो इसको, है, जोर की मत दबाना वरना निकल लोगे, सरकारी नौकरी की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। <laughs> आप ऐसे देखो, यहां पर आप एक अंगूठा रखो, हाँ, और बोल के देखो तो आपको वाइब्रेशन महसूस होगी अपने अंगूठे में। ऐसे बोलो स, तो देखो यहां पर वाइब्रेशन महसूस होगी। ये वोकल कॉर्ड होती है बेटा। जो भी साउंड सिर्फ वोकल कॉर्ड को प्रोड्यूस करके बनती है उनको हम वावल साउंड बोलते हैं। वावल वोकल से बना है स, तो आप जो बोलते हो ना ए आई ओ यू, तो इसमें सिर्फ हवा बाहर फेंक रहे हो, ठीक है, आपकी जीभ कहीं टकरा नहीं रही है, आपकी टंग नहीं टकरा रही है कहीं, इसको हम वावल साउंड्स कहते हैं। ऐसी बीस साउंड्स है बेटा हमारे पास। तो सर क्या वो बीस साउंड पढ़ने की जरूरत है? नहीं बेटा, कंपटीशन का एग्जाम देना है आपको, साउंड्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। कॉन्सोनेंट साउंड ट्वेंटी फोर हो गई, टोटल फोर्टी फोर साउंड्स, ठीक है। इन साउंड्स को कौन याद करता है गुरुजी? बेटा वो जिन्हें सिंगर बनना होता है। देखो सिंगर को हर एक चीज पे बहुत ज्यादा ध्यान देना होता है, उच्चारण बहुत सही करना होता है। तो सिंगर्स जो होते हैं, जो इंग्लिश गाने गाएंगे, उनको होता है ये चीज जो है ना बहुत अच्छे तरीके से याद करनी पड़ती है। साउंड्स जो किसमें लिखी गई है, ये लिखी गई है बेटा आईपीए चार्ट में, इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट चार्ट, ये लिखी गई है आईपीए चार्ट में, इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट चार्ट में ये जो है सारी की सारी साउंड्स लिखी गई हैं जिनको वो याद करते हैं। और बहुत अजीब अजीब से इनके साइंस होते हैं, मैं एक बार दिखा दूं तो आपको थोड़ा सा और मजा आ जाएगा पढ़ने में क्या है। जैसे बेटा मैंने लिखा गूगल पे आईपीए चार्ट और मैंने उसको सर्च कर लिया कि भाई आईपीए चार्ट कैसा है, वो बच्चों को एक बार दिखा देते हैं, अगर नेट चलेगा तो। <laughs> हमारा नेट भी आजकल अभी स्लो चल रहा है नेट।
हम्म, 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 चलो बेटा थोड़ी देर बाद चलेगा, जैसे ये खुल जाएगी विंडो, फिर मैं आपको आईपीए चार्ट दिखाता हूँ, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, चला चला चला, देखो आ गया ना full IPA chart, international phonetic alphabet chart, इस तरीके का होता है बेटा ये। और देखो कितनी अजीब ये रहा, ऐसी साउंड्स होते हैं, हालाँकि दिख नहीं रहा होगा, आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये महाशय ऐसे ही चल रहे हैं आज। ये रहा मेरे बच्चे, ये आईपीए चार्ट होता है। तो इस आईपीए चार्ट में क्या है ना, ये साउंड है बेटा, देखो वावल साउंड है 20 और ये जो येलो में है ये कॉन्सोनेंट साउंड है 24। तो इन साउंड्स को, ठीक है, इन साउंड को क्या करते हैं बेटा, वो जो सिंगर्स हैं याद करते हैं, ताकि हर वर्ड का वो उच्चारण, जो प्रोनाउंसिएशन है वो एकदम सटीक करें गाना गाते वक्त। उस तरीके से इन पर काम किया जाता है। इनको जो एक्टर्स होते हैं, ठीक है, जो स्पीकर्स होते हैं, वो इन साउंड्स को याद करके चलते हैं, ताकि वो जो जब स्पीच दे तो बहुत शानदार तरीके से अपनी स्पीच, जब गाना गाए सिंगर तो शानदार तरीके से अपना गाना गाए, उसके लिए बेटा इन साउंड्स को बनाया गया है, ठीक है, आईपीए चार्ट। लेकिन सर हमें ना तो सिंगर बनना है, हमें, ठीक है, सिंगर नहीं बनना है सर, हमें कहीं जाके स्पीच नहीं देनी, हमें तो गुरुजी सरकारी नौकरी चाहिए, सिंपल सी बात। इसलिए बेटा हमें ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ मैंने बताया। क्यों बताया? ताकि आपको ये पता चल जाए इन साउंड से बेटा हमने बनाए हैं वर्ड्स, यानी कि शब्द। इन साउंड से ही जोड़ के हमने क्या बनाया है, वर्ड यानी कि शब्द। अच्छा, शब्द से पहले एक और चीज, एक और रहस्य खोल देता हूं लेटर का, पहले लेटर भी बता देता हूं ताकि ये आगे भी काम आएगा। साउंड्स को बेटा हमने रिटर्न फॉर्मेशन दे दी और क्या बना दिए, लेटर्स। हमें इनसे मतलब है बेटा, हमें इनसे मतलब है, हमारे सिलेबस में लेटर्स से हमें मतलब है। जो साउंड्स थी वो टोटल 44 थी, लेटर्स कितने होते हैं, मात्र 26 लेटर्स होते हैं बेटा, मात्र 26 लेटर्स होते हैं जो आप एबीसीडी पढ़ते हैं, सिर्फ 26 लेटर्स होते हैं बेटा। इन 26 लेटर्स को भी डिवाइड कर दिया गया है, इन 26 लेटर्स को भी डिवाइड कर दिया गया है। जैसे एक को बोल दिया गया वावल लेटर्स, देख रहे हो सेम, और एक को बोल दिया गया हमारे पास कॉन्सोनेंट लेटर्स। तो अब वो क्या है, लेटर्स हैं बेटा। अगर आप देखोगे तो 5 होते हैं वावल लेटर्स और 21 होते हैं कॉन्सोनेंट लेटर्स। तो हमें साउंड से मतलब नहीं है, हमें लेटर्स से मतलब है। और जब आप देखते हो लेटर्स को तो इसी में पढ़ते हो बेटा, ए ई आई ओ यू, ये चीज आपको आर्टिकल टॉपिक में भी काम आएगी और एक बेस बनाने में काम आएगी। तो इसको हम वावल लेटर्स बोल के चलते हैं, जो कि 5 होते हैं, वो लेटर्स होते हैं। सर इतनी सारी साउंड्स थी, लेटर इतने कम हो गए हैं, <laughs> ये तो साउंड आपने 44 26 ले लिया, बट उन्होंने बिल्कुल बेटा पता है क्यों, उन्होंने एक चालाकी दिखाई, कहते यार अगर हम 44 के 44 लेटर्स बना देंगे तो बहुत क्या हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा। तो उसका एक तरीका उन्होंने बताया बहुत अच्छा सा, क्या सेम रिपीट करके काम चला लिया। जैसे बेटा आपने छोटी ई और आपने बड़ी ई अलग-अलग लिखी, उन्होंने बोला एक काम करो छोटी साउंड देनी है तो ये ले लो और डबल ई ले लो बड़ी ई के लिए।
इसलिए आप क्या बोलते हो? चिप्स, चिप्स, छोटा। और जब बड़ा खींचना होता है तो आप पता है क्या, सपोज करो इसको क्या दोगे, देखो क्या कर दिया। अब अगर मैं बोलूं चीप, साउंड खींच दिया आपने, तो छोटी साउंड लंबी साउंड कैसे किया बेटा? वो लेटर्स को रिपीट करके काम चला लिया उन्होंने। मैंने बोला अच्छा, इसीलिए तो आप बोल रहे हो। देखो अगर मैं लिख रहा हूं ऐसे तो आप बोलोगे बिच, और मैं ऐसे लिख रहा हूं तो आप क्या बोलोगे? बीच। बिच और बीच दोनों का मतलब अलग है, साउंड अलग है। बिच छोटी साउंड, बीच लंबी साउंड। काम चला लिया वर्ड से ही, काम चला लिया लेटर से ही। तो आपने डिफरेंट डिफरेंट लेटर यूज करके क्या बनाया बेटा? वर्ड बनाया। और वो वर्ड कैसे शानदार तरीके से बनाया? आपने लेटर्स का ही काम चला लिया, सेम लेटर को यूज कर लिया डिफरेंट डिफरेंट साउंड प्रोड्यूस करने के लिए, सेम लेटर को यूज कर लिया डिफरेंट डिफरेंट साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। वही कारनामा यहां पर किया गया, इसीलिए काम चल गया कि कहां 20 साउंड की हमने सिर्फ 5 लेटर बनाए और 24 साउंड के हमने सिर्फ 21 लेटर बनाए। इसीलिए बस इतनी जानकारी काफी है, इतिहास नहीं पढ़ना है आपने, इसका काम नहीं आएगा बेटा, फालतू का ज्ञान सिलेक्शन से दूर ले जाएगा। इतना ज्ञान काफी है बेटा आपके लिए, ठीक है, कि क्यों ऐसा हुआ, थोड़ा सा क्यूरियोसिटी होती है बच्चे के दिमाग में, बता दिया। बाकी बेटा जो कॉन्सोनेंट लेटर्स हैं बी सी डी, बाकी जितने भी जेड तक बचे अपने ए ई आई ओ यू को छोड़ के, उन लेटर्स को हम कॉन्सोनेंट लेटर्स कह देते हैं। सिर्फ इतनी नॉलेज काफी है, वरना बेटा सेमी वॉवल्स भी होते हैं, लॉन्ग साउंड्स भी होती है, डीप साउंड्स भी होती है, शॉर्ट साउंड्स भी होती है। सो बहुत सारी साउंड्स के और टाइप हैं, हमें किसी काम के नहीं हमारे सिलेबस में भी। हमारे सिलेबस में सिर्फ ये काम का है। आगे बढ़ते हैं। फिर क्या किया गया बेटा, लेटर्स को जोड़कर, हाँ क्या बनाया गया, वर्ड। लेटर्स को जोड़ के क्या बनाया गया छुटकू, वर्ड बनाया गया। इसका मतलब क्या है बेटा, वर्ड, वर्ड को हम बोलते हैं मेरे बच्चे एक मीनिंगफुल कलेक्शन, साथ साथ लिखिएगा, एक meaningful collection of letters, meaningful collection of letters, letters की मीनिंगफुल कलेक्शन। आप लेटर्स को जोड़ो, एक मीनिंगफुल कलेक्शन बनाओ, मतलब कोई ऐसा वर्ड मत बना देना जो इंग्लिश लैंग्वेज में होता ही नहीं। ये नहीं कि कुछ भी जोड़ दो, मीनिंग होना चाहिए उसका, ठीक है, मीनिंग होना चाहिए बेटा उसका। जैसे मैंने आपको बोला बेटा कम का मतलब आओ, गो का मतलब जाओ, ईट का मतलब खाओ। देखो वर्ड बन रहे हैं, आप लिख सकते हो यहाँ पर। जैसे मीनिंगफुल साउंड से मतलब ये है बेटा, कम आओ, गो जाओ, ईट खाओ, प्ले खेलो। तो आप इस तरीके से वर्ड बनाते चले गए। कुछ भी ऐसा मत करना बेटा, ऐसा मत करना जो कुछ होता ही नहीं, मैंने ये कर दिया, ठीक है, ये कुछ है, ये कुछ भी नहीं है सर, आपने सिर्फ लेटर्स की कलेक्शन तो कर दी, उसका कोई मीनिंगलेस है, तो मीनिंगलेस कलेक्शन कुछ भी नहीं होती सर, वो वर्ड जरूर होना चाहिए। आगे बात, फिर हमने क्या किया इंग्लिश लैंग्वेज में, एग्जामिनर ने कहा ठीक है भाई हाँ चलो पूछेंगे बच्चों से, वर्ड के बारे में पूछेंगे, हाँ यहीं से जन्म हुआ बेटा वोकैब का आपके, ठीक है।
वेरी गुड। हमने क्या बेटा, हमने क्या किया, यही से जन्म हो गया बेटा हमारी वोकैब का। आप ये सारे वर्ड्स आप याद करते हो, जो जो एग्जाम में आते हो सारी वोकैब याद करते हो। यहां से जन्म हुआ आपके वोकैब के सिलेबस का, और पुत्र यही से जन्म हुआ ग्रामर के सिलेबस का। कैसे, आ जाओ। जब हमने इस वर्ड को यूज किया, हाँ इस वर्ड को किसमें यूज किया, एक सेंटेंस में यूज किया। इस वर्ड को हमने किसमें यूज किया, एक सेंटेंस में यूज किया। कैसे, इसकी different different parts of speech बना के। यहीं से एक जन्म हो रहा है अब ग्रामर का। देख रहे हो कैसे मैं आपको लेवल पे लेके आया। ये है बेटा वोकैब, सारे वर्ड याद करवाऊंगा मैं आपको, वोकैब भी मैं ही कराऊंगा बेटा, तो वो वोकैब के बैच में होगा, आपकी वोकैब की टाइमिंग पे होगा। मैंने क्या किया है मेरे बच्चे, अच्छा जैसे अर्थमेटिक एडवांस आप मैथ्स में अलग पढ़ते हो, ऐसे इंग्लिश में भी अलग पढ़ोगे। अभी किसकी क्लास हो रही है सर, इंग्लिश की? नहीं बेटा, अभी क्लास हो रही है ग्रामर की। इंग्लिश बोल बोल के आपने अपना दिमाग खराब कर लिया है, आप अलग अलग बोला करो। अभी क्लास हो रही है ग्रामर की, अब क्या कर रहे हैं, इंग्लिश पढ़ रहा हूं, नहीं अभी पढ़ रहा हूं मैं वोकैब, अभी कर रहा हूं मैं ग्रामर, अभी कर रहा हूं मैं कॉम्प्रिहेंशन, ऐसे बोला करो तो बहुत शानदार तरीके से आप नंबर बढ़ाओगे। ठीक है जी, ये ध्यान रखिएगा। तो आप ये मत बोला करो नॉर्मल ये हो रहा है, ठीक है, डन है। चलिए आगे देखते हैं। तो हमने ये समझ आ गया। अब वर्ड से सर ग्रामर का रास्ता कैसे तय हुआ है, अब इस वर्ड को आप इधर लेके आ जाओ। कैसे, देखो डियर, जब हम वर्ड को यूज करते हैं, जब हम वर्ड को यूज करते हैं किसमें, सेंटेंस में। वर्ड किसमें यूज होता है, सेंटेंस में। कैसे, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच के तरह वर्ड का यूज होता है बेटा। कैसे, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच की तरह। तो वर्ड्स की, अब हमने वर्ड की क्या जाननी है, पार्ट्स ऑफ स्पीच। किसमें, ब्रैकेट में लिखेगा इन अ सेंटेंस, एक सेंटेंस यानी कि एक वाक्य में, ठीक है, एक वाक्य में। वाक्य कैसे बनता है बेटा, शब्दों का जोड़कर। देखो लेटर को जोड़ के क्या बना, वर्ड। लेटर को जोड़ के क्या बना, साउंड तो हवा में है, उसको साउंड को रिटर्न फॉर्मेशन दे दी तो बेटा ये ए, ए तो साउंड है, उसका साइन कैसा है, तो रिटर्न फॉर्मेशन जो साउंड की होती है उसी को लेटर बोला बेटा हमने, साउंड की रिटर्न फॉर्मेशन को लेटर बोला। फिर हमने क्या किया सर, वर्ड कैसे बना, लेटर को जोड़कर। सेंटेंस कैसे बना, शब्दों को जोड़कर, जिसमें सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, बाकी बातें, और बाद में अलग से मैं ये भी बताऊंगा सेंटेंस कैसे बनता है। तो डिफरेंट डिफरेंट वर्ड अपने आप में पार्ट्स ऑफ स्पीच में यूज हुआ बेटा, किसमें, एक सेंटेंस में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज हुआ। कैसे सर, देखो वो वर्ड उस सेंटेंस में पहला रोल प्ले कर सकता है बेटा नाउन का। अरे इसी को तो पार्ट्स ऑफ स्पीच बोलते हैं बेटा, इसी को तो पार्ट्स ऑफ स्पीच बोलते हैं ना हम। वो सेंटेंस में क्या कर सकता है सर, नाउन की तरह यूज हो सकता है, सिंपल है। वो रोल प्ले कर सकता है बेटा नाउन का। नाउन का मतलब क्या होता है, अब देखो सिंपल भाषा में नॉर्मल बताऊंगा बेटा, डिटेल में तो हम पढ़ेंगे ही नाउन। कैसा नेमिंग वर्ड, नाउन क्या होता है बेटा? नेमिंग वर्ड। किसका बेटा? Anything, name of anything, naming word, या ये बोल दो नाउन का मतलब हुआ नेम ऑफ एनीथिंग। चाहे वो चीज बेटा दिखाई दे ना दे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी भी चीज का नाम, किसी भी चीज का नाम नाउन होगा, किसी भी चीज का नाम, ठीक है, नाउन होगा बेटा, name of anything, naming word, बस नाम होना चाहिए, वो नाउन होगा। आपने बोला ओके सर मस्त है, नाउन हो गया गुरुजी। तो इसको बोला हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच में किसी भी सेंटेंस में यूज हो रहा है तो वो नाउन। बेटा अब हर वक्त नाउन बार बार तो इस्तेमाल नहीं कर सकते। राम मेरा दोस्त है, राम तेरी मदद कर देगा, राम ये कर, ऐसे नहीं करते भाषा में, क्योंकि जब आप बार बार किसी चीज को रिपीट करते हो तो सामने वाला इरिटेट होना चालू हो जाता है, कहता है क्या कर रहा है, पागल है क्या। तो हम उसकी जगह क्या करते हैं, राम मेरा दोस्त है, हाँ वो आपकी मदद कर देगा। वो हम नाउन को बार बार रिपीट ना करके उसकी जगह एक शब्द का प्रयोग करते हैं बेटा, उसी को हम कहते हैं प्रोनाउन, उसी को हम कहते हैं प्रोनाउन। कैसे यूज होता है प्रोनाउन? ठीक है, in place of a noun, in place of a noun. Pronoun कैसे यूज होता है बेटा? In place of a noun. Noun की प्लेस पर यूज होता है मेरे भाई प्रोनाउन, नाउन की प्लेस पर यूज होता है प्रोनाउन। तो नाउन बार बार रिपीट ना करके आप छुटकू प्रोनाउन का प्रयोग कर लेते हो। जैसे एक बात बताइए, एक एग्जांपल लिखते हैं। मैंने बोला भाई रोहित, ठीक है, Rohit is, Rohit is her friend, Rohit उसका दोस्त है, and he is ready to go there, और वो वहाँ जाने के लिए तैयार है। बताओ बेटा, रोहित उसका दोस्त है और वो वहाँ जाने के लिए तैयार है। बताओ ये वो किसके लिए आया? सर रोहित। रोहित क्या है बेटा? नाम। तो ये क्या हुआ? नाउन। अब रोहित के लिए आ रहा है वो यानी कि ही, तो ये क्या हुआ? प्रोनाउन। अभी बेटा बिल्कुल मैं बेसिक लेवल पे बताऊँगा, आहिस्ता आहिस्ता जब हम प्रोनाउन पढ़ेंगे, प्रोनाउन में पूरी जानकारी लेंगे कि क्या है प्रोनाउन, पूरा डीपली पढ़ेंगे। नाउन जब अभी पढ़ेंगे बेटा, नाउन को पूरा डीपली पढ़ेंगे। अभी तो मैं आपको एक बेसिक पार्ट तैयार करके दे रहा हूं कि भाई नाउन शुरू होने से पहले आपको ये बेसिक टर्म्स इंग्लिश की पता हो ताकि आप नाउन को अच्छे से समझ पाए। जैसे कि मैंने वादा किया था कोई भी टॉपिक कराऊँगा पहले उसका बेसिक समझाऊँगा बेटा, तो ये उसका बेसिक पार्ट। तो आपने बोला हाँ सर कुछ कुछ समझ आ रहा है। जैसे बेटा अब इस एग्जाम्पल में मैंने लिखा I will, I will help you, मैं आपकी मदद करूँगा, I will help you. अब आप इसमें देखोगे कि बेटा जी एक तो आई प्रोनाउन है, मैं मदद करूँगा, मैंने अपना नाम थोड़ी ना लिखा, और एक you pronoun, भाई मैंने अपना नाम थोड़ी ना लिखा, अपने नाम की जगह आई यूज किया, आपके नाम की जगह you use किया। मैंने बोला I will help you, मैं आपकी मदद कर दूँगा। तो ये दोनों के दोनों क्या हुए? प्रोनाउन। ये दोनों के दोनों क्या हुए? प्रोनाउन। तो प्रोनाउन मैंने ठीक कहा, in place of a noun, noun के स्थान पर, नाउन के स्थान पर वो शब्द आएगा बेटा। तो जब आप उस इंसान का या किसी भी चीज का नाम ना लिखकर उसकी जगह आप इन्हें यूज करते हो, तो मैं आप, आपकी मदद कर दूंगा, मैं उसकी मदद कर दूंगा, मैं उससे मिल लूंगा, मैं उनसे मिल लूंगा, तो ये सब के सब अपने आप में क्या बनते हैं? प्रोनाउन। चलिए मैंने इसी तरीके से इनको डेवलप किया। अब अगले शब्द की बारी आती है बेटा। एक तो या तो वो वर्ड सेंटेंस में किसकी तरह दिखेगा? नाउन की तरह, या वो वर्ड सेंटेंस में किसकी तरह दिखेगा? प्रोनाउन। बेटा है तो ये भी एक वर्ड, है तो ये भी एक वर्ड, लेकिन ये वर्ड सेंटेंस में काम किसका कर रहा है? प्रोनाउन का। ये वर्ड सेंटेंस में काम किसका कर रहा है? प्रोनाउन का। ठीक है, ये चीज याद रखना। डर है। एक बच्चा कह रहा है हर, बेटा रोहित उस लड़की का दोस्त है, तो हर आ गया ना, हर लड़की को दिखा रहा, रोहित उस लड़की का दोस्त, ये मीनिंग हुआ सेंटेंस का। आसान हुआ दो। अच्छा तीसरी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होती है? बचपन याद करो जरा, एडजेक्टिव। तीसरी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होती है? एडजेक्टिव। जरा फटाक से कॉपी करो, फटाक से कॉपी करो। और ये बेटा क्या है? ये क्या है हमारा बेसिक। ये नहीं कि पूरा डीपली तुम खुश हो जाओ, अरे सर मैंने प्रोनाउन को पूरा डीपली जान लिया क्या, नहीं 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 बेटा, वो प्रोनाउन टॉपिक में ही जानोगे। ठीक है, <clears throat> क्लियर हुआ? तो ये बेस है। नाउन में डायरेक्ट पढ़ाना नहीं स्टार्ट करूंगा बेटा, कोई भी टॉपिक डायरेक्ट पढ़ा दिया आपको समझ ही नहीं आएगी। थोड़ा सा हल्की सी बेसिक लेवल पे नॉलेज ले लो, हल्की सी, कि ये क्या है शब्द। बढ़े आगे, चलिए मेरे दोस्त अब आगे जरा देखते हैं इसके नेक्स्ट पड़ाव को, थर्ड। साथ साथ कॉपी रखना छुटको, साथ साथ कॉपी रखना बेटा थर्ड को। और जिन बच्चों को ये लगता है ना अरे सर ये तो बेसिक, हाँ अरे सर ये तो आता है, हाँ, आगे बढ़ जाओ, रुक जा बेटा रुक जा, सब चीजें होंगी। मैंने कहा ना हमारे पास एक वो स्टूडेंट भी जिसकी इंग्लिश वीक है, हमारे पास वो बच्चा भी जिसकी इंग्लिश अच्छी है, हमारे पास वो भी है, ठीक है, जिसकी ठीक ठाक है। हमें तीनों स्टूडेंट्स को एक साथ लेके चलना है, ठीक है। तो जहां जिस बच्चे को लोगे तो बहुत बेसिक है सर, ये मुझे आता है बेटा, आप देखना एडवांस लेवल भी आएगा आहिस्ता आहिस्ता, हवाइयां उड़ेंगी, तो बढ़िया है, एक बार अच्छे बच्चे को, अच्छे स्टूडेंट की तरह उस चीजों को सुनकर चलो, ठीक है। थर्ड क्या होता है? एडजेक्टिव। अच्छा एडजेक्टिव के बारे में आपके क्या विचार हैं? आप बोलोगे सर बहुत ही अच्छे विचार हैं। <laughs> एडजेक्टिव क्या करता है बेटा? एड्स एक्स्ट्रा डिटेल्स। क्या करता है? ऐड करता है सर एक्स्ट्रा डिटेल्स, हाँ, to the, to the meaning of a noun, to the meaning of a noun और प्रोनाउन। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं, हिंदी में बोलूंगा तो बेटा नाउन प्रोनाउन के बारे में बताना, नाउन प्रोनाउन के बारे में बताना। कितना आसान हो गया, नाउन प्रोनाउन के बारे में बताना। सर जो नाउन प्रोनाउन के बारे में कुछ भी बताता है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है, चाहे वो उसकी बुराई करे चाहे वो उसकी अच्छाई करे, लेकिन नाउन प्रोनाउन के बारे में बताता है, उसको बोलते हैं एडजेक्टिव। ठीक है, वेरी गुड, तो उसको हम बोलते हैं मेरे बच्चे एडजेक्टिव। अब एडजेक्टिव के लिए जब हम जाएँगे तो मैंने ये बोल दिया, जरा ध्यान से सुनिएगा, ही इज, हाँ, a rich person, he is a rich person. आपने बोला सर पर्सन हुआ क्या? नाउन, इंसान। कैसा है? अमीर आदमी है सर, तो ये अमीर जो बना यहां, ये बन गया बेटा एडजेक्टिव। <coughs> हाँ, अब आर्टिकल के बारे में आप सब बच्चों को जानकारी है ही, ए, एन और द क्या होता है बेटा? आर्टिकल। देखो इतने दूध पीते बच्चे नहीं हो आप, ठीक है, ये बात आपके पास हुई। तो हमने बोला he is a rich person, तो ए क्या हुआ? आर्टिकल, रिच क्या हुआ? एडजेक्टिव, और हमारे पास पर्सन, जो पर्सन है बेटा वो क्या बन गया? नाउन। काम तो ये आसान होते हैं, काइंड पर्सन है, रिच पर्सन है, पुअर पर्सन है, स्मार्ट है, ब्यूटीफुल है, हैंडसम है, तो जो भी किसी के बारे में, चाहे बैड पर्सन, बैड चाहे बुराई करो अच्छाई करो वो एडजेक्टिव है, चाहे किसी की बुराई करो अच्छाई बताओ कुछ भी, वो एडजेक्टिव होता है। छोटे लेवल पे समझ आ गया बेटा, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एक छोटी सी चीज को समझिएगा बेटा जो कि वर्ब है। भाई वर्ब क्या होता है बेटा? छोटे लेवल पे आप एक प्यारी सी बात ध्यान से सुनिएगा, वर्ब सेंटेंस में वो शब्द होता है जो किसी एक्शन यानी कि कार्य के बारे में बताए, किसी चीज के होने हैपनिंग को बताए, हैपनिंग का मतलब क्या होता है बेटा? होना, या किसी चीज के अधिकार यानी कि पोजेशन के बारे में बताए, उसे हम क्या कहते हैं बेटा? वर्ब कहते हैं। या तो किसी एक्शन के बारे में बताए, काम के बारे में बताए, या किसी हैपनिंग होने को बताए, या बेटा पोजेशन यानी कि अधिकार के बारे में बताए, उसे हम वर्ब कहते हैं। कोई भी ऐसा शब्द, जैसे ध्यान से मेरे साथ साथ कॉपी करना, मैंने बोला बेटा दे, हाँ दे गो there, वे वहां जाते हैं। ये एडवर्ब है बेटा, थोड़ी देर में बताऊंगा। कहां जाते हैं? वहां जाते हैं। तो जाना क्या हो गया? एक्शन हो गया। तो ये क्या हो गई? वर्ब हो गई। ये क्या हो गई? वर्ब हो गई, एक्शन है सर। दूसरा बेटा, अगर मैंने बोल दिया they have a new car, उनके पास एक नई गाड़ी है, तो छुटकू भाई ध्यान से देखिए बेटा, ये हैव अपने आप में क्या हो गई? वर्ब हो गई, क्योंकि सर ये वर्ब अपने आप में क्या दिखा रही है? पोजेशन दिखा रही है। तो पोजेशन अपने आप में क्या हुआ बेटा? अधिकार हुआ। ये उस चीज को मेंशन कर रही है, तो आपने इसे वर्ब बोल दिया, अधिकार को मेंशन कर रही है। अच्छा, मैंने आपके लिए एक सेंटेंस यूज किया, सपोज करो मैंने बोला ही इज अ टीचर, वो एक अध्यापक है। वो क्या है बेटा? एक अध्यापक है। तो ये होना किस चीज को दिखा रहा है? होना किस चीज को दिखा रहा है बेटा? हैपनिंग को। ये भी एक वर्ब है, होना। वो एक अध्यापक है, वो मेरा दोस्त है, उसके पास एक किताब है, तो आपने क्या बोल दिया?
वो तेज दौड़ता है, दौड़ना क्या हो गया? वर्ब हो गया। वो पढ़ता है, वर्ब हो गया। ठीक है, वो सो रहा है, सोना वर्ब हो गया। वो खेल रहा है, खेलना वर्ब हो गया। वो लिख रहा है, लिखना वर्ब हो गया। तो आप इस तरीके से या तो किसी एक्शन को बताओ वो भी वर्ब है, या किसी चीज के होने को बताओ वो भी वर्ब है, या किसी चीज के अधिकार को बताओ वो भी वर्ब है। ये तीन काम वर्ब करती है। तो आप बेसिक जितनी जानकारी नाउन के लिए चाहिए इतनी काफी होगी। जब वर्ब टॉपिक आप जानते हैं फिर तो कहेंगे, तो जो टॉपिक होगा तो ऑब्वियसली बात है, टॉपिक से रिलेटेड बात तो होगी होगी। तो इन सभी टॉपिक्स को हम पार्ट्स ऑफ स्पीच ही तो कहते हैं बेटा, एक एक करके सारी पार्ट्स ऑफ स्पीच खत्म करनी होती है हमें। डन। अब जरा फिफ्थ के बारे में बात करते हैं। सर एक एडवर्ब नाम की भी तो प्राणी होते हैं। <laughs> एडवर्ब क्या होता है? देखो अब फिर से छोटे लेवल पे, यूँ तो एडवर्ब के बहुत सारे फंक्शन हैं, लेकिन अभी के लिए आप इस चीज को समझिए, वरना वो एडवर्ब टॉपिक का काम हो गया ना बेटा। होता एडवर्ब का क्या काम होता है अभी के लिए इतना याद रखिएगा, एक्शन, एक्शन में डिटेल ऐड करना, डिटेल ऐड करना, एक्शन में डिटेल ऐड करना। सर एक्शन में क्या डिटेल हो सकती है? ध्यान से सुनिए मेरे दोस्त, एक्शन में डिटेल हो सकती है बेटा। एक्शन कब हुआ, एक्शन क्यों हुआ, एक्शन कैसे हुआ, एक्शन कहां हुआ, ये तरीके बेटा। तो कब हुआ, क्यों हुआ, कहां हुआ, कैसे हुआ, ज्यादातर इस तरीके की बात अभी के लिए। ये नहीं बेटा सर और फंक्शन नहीं है बेटा, और बहुत से फंक्शन है, वो एडवर्ब टॉपिक का काम है, वो तो मेरे बच्चे एडवर्ब टॉपिक में होगा, मैनी यूजेस, लेकिन नाउन के लिए मुझे इतना बताना मेरा फर्ज बनता है बेटा। बहुत यूजेस है, एडवर्ब टॉपिक का काम है, लेकिन इतना बताना फर्ज है, कहां हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ। जैसे देखो अभी अभी जब हमने ये लिखा था दे गो there, भाई अभी अभी हमने ये लिखा था दे गो there, वे जाते हैं। बेटा कहां जाते हैं? सर वहां जाते हैं। तो ये वहां क्या हुआ? एडवर्ब हुआ बेटा। जाते हैं कहां, क्यों? क्योंकि ये गो क्या हुआ? एक्शन, वर्ब है ना। कहां जाते हैं? वहां जाते हैं, एडवर्ब हुआ। वे जाते हैं कहां? हाउ. तो जो हाउ का रिप्लाई बन रहा है, वेयर का रिप्लाई बन रहा है, वाई का रिप्लाई बन रहा है, व्हेन का रिप्लाई बन रहा है, तो बेटा उसको हम एडवर्ब बोलते हैं। नेक्स्ट देखो, अगर मैं ये बोल दूं बेटा ही केम यस्टरडे, वो आया था, कब आया था? सर कल आया था, ठीक है ना भाई। केम का मतलब क्या हुआ? एक्शन, आया था। कब आया था? सर कल आया था। तो ये कल यानी कि यस्टरडे अपने आप में क्या हुआ? एडवर्ब हुआ बेटा। तो जो किसी समय को बताए, जो किसी कारण को बताए, जो किसी के एक्शन के होने को कारण को बताए, होने के समय को बताए, होने के स्थान को बताए, ठीक है, इन सब चीजों को हम क्या बोलते हैं? एडवर्ब। यहां आया था, वहां जाया था, स्लोली वॉक कर रहा है, तेज वॉक कर रहा है, ये सब एडवर्ब होते हैं बेटा। तो छोटे लेवल पे आपने एडवर्ब को जान लिया, छोटे लेवल पे, मैं नहीं कहूंगा पूरा हाई फाई, फिर तो आज ही ना सिलेबस खत्म हो जाए। <laughs> तो आपने इस वर्ड को जान लिया बेटा जी, सुना हुआ है आपने ये वर्ड, बताइए।
सुना हुआ है? देखो जी, अब जरा सिक्स्थ वाले पॉइंट को समझ लो। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता मैंने आपको कंफर्टेबल कर दिया सब में। बेटा छठे वर्ड में मैं आपको समझाता हूं प्रेपोजिशन। भाई प्रेपोजिशन जब टॉपिक होगा छुटकू तब पढ़ेंगे बेटा पूरा डिटेल में। तो सर छोटे रूप में कैसे समझाओगे? बेटा प्रेपोजिशन कोई भी एक ऐसा शब्द होता है जो सेंटेंस में किन्हीं भी दो शब्दों को रिलेट करता है, इसीलिए इसे एक बहुत प्यारा सा नाम दिया जाता है रिलेटिंग वर्ड। क्या बोलते हैं मेरे भाई इसको? रिलेटिंग वर्ड, रिलेट करने वाला शब्द। सेंटेंस में किन्हीं भी दो शब्दों को रिलेट कर लेगा, किन्हीं भी दो शब्दों को रिलेट कर लेगा आपस में। जैसे देखो, मैंने बोला ही केम, वो आया था। कहां आया था सर? टू मी, मेरे पास। अब देखो इसने क्या किया, ये है बेटा ये टू प्रेपोजिशन। क्या किया इसने? इस एक्शन को इस प्रोनाउन से रिलेट कर लिया। वो आया था टू मी, मेरे पास। वो आया था बिफोर मी, मेरे से पहले। वो आया था आफ्टर मी, मेरे बाद। तो ये होती है प्रेपोजिशन। अब इन पार्ट्स ऑफ स्पीच के आप एकदम, ठीक है, माहिर बन के बैठ जाओगे, बॉस बन के बैठ जाओगे जब एक एक करके पार्ट्स ऑफ स्पीच खत्म होती जाएगी। नाउन में नाउन के बादशाह बनोगे, प्रोनाउन में प्रोनाउन के बादशाह बनोगे, टेंस में टेंस के बादशाह, ठीक है, प्रेपोजिशन में प्रेपोजिशन के बादशाह, वर्ब में वर्ब के बाद। बट टॉपिक भी तो है सारे के सारे बेटा। अब बोलेंगे ना बच्चे सर वह एडवर्ब तो एडजेक्टिव में भी डिटेल ऐड करती है, ये भी करती है, वो भी, वो सब अलग अलग टॉपिक की बात हुई ना बेटा। चलिए अब हमने क्या बोला, प्रेपोजिशन क्या हुआ, प्रेपोजिशन क्या हुआ, रिलेटिंग वर्ड। सर सेंटेंस में किन्हीं भी दो शब्दों को रिलेट कर लेगा, किन्हीं भी दो शब्दों को बस रिलेट कर लेगा, खत्म। आया था मेरे पास, आया था मेरे से पहले आया था, मेरी वजह से आया था, फलाना ढिमकाना जो भी बोलो, लेकिन ज्यादा एग्जाम्पल नहीं लिखवा रहा भाई, अभी तो छोटा छोटा इंट्रो चल रहा है, ठीक है, ताकि ज्यादा आप कंफ्यूज ना हो जाए। सेवेंथ क्या बनता है बेटा? कंजंक्शन। गुरुजी ये क्या होता है बेटा? कंजंक्शन को हम बोलते हैं जोड़ने वाला शब्द। ये क्या करता है? ज्वाइन करता है, इसलिए इसको बोलते हैं ज्वाइनिंग वर्ड। ये जोड़ देता है, दो शब्दों को जोड़ देगा, दो सेंटेंसेस को जोड़ देगा, ये जोड़ने का काम करता है, ठीक है। चलो जैसे मैंने आपके लिए एक सेंटेंस लिखा, मैंने बोला भाई you will succeed. Succeed का मतलब क्या होता है बेटा? सफल होना। आप सफल हो जाओगे इफ यू वर्क हार्ड, अगर आप मेहनत करते हो। तो अगर आप मेहनत करते हो बेटा सफल हो जाओगे। मुझे बताओ इन दोनों बातों को कौन जोड़ रहा है? आप बोलेंगे सर बेहद आसान, ये जोड़ रहा है सर, इफ जोड़ रहा है, सीधा सीधा दिख रहा है। तो आपने बोल दिया सर if जोड़ रहा है तो हमारे पास ये जो इफ हुआ ये कंजंक्शन हो गया।
बस बेटा ये ध्यान रखना, छोटे लेवल पे जोड़ने वाला शब्द कंजंक्शन है, चाहे वो दो शब्दों को जोड़े, दो बातों को जोड़ दे, कोई फर्क नहीं सर, वो जोड़ने का काम करेगा, तो उसको आप क्या बोल देते हो, कंजंक्शन बोल देते हो। ठीक है, बेहद आसान हुआ बेटा, काम आसान ये, <clears throat> ये है, लेकिन हाई लेवल पे नहीं पढ़ना ही नहीं अभी, अभी तो अपना बेसिक बना के तैयार कर लो। लास्ट हमारे पास जो आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच सुनी है वो होती है बेटा इंटरजेक्शन। क्या होती है? इंटरजेक्शन। क्या होती है? इंटरजेक्शन। क्या होती है? इंटरजेक्शन। ठीक है सर, इंटरजेक्शन क्या होता है बेटा? ये वो फिक्स्ड वर्ड्स होते हैं जिनको ऐसे फिक्स कर दिया गया अलग-अलग एक्सप्रेशन में यूज करने के लिए। जो सडन एक्सप्रेशंस होते हैं ना हमारी, जैसे मैच जीत गए, हुर्रे, मैच जीत गए, हुर्रे, है हुर्रे, <laughs> कोई गुजर गया, अलास ही is dead, alas, ये फिक्स्ड वर्ड्स है बेटा, ये फिक्स्ड वर्ड्स है जो हमारी सडन फीलिंग्स के लिए बनाए गए हैं। तो इंटरजेक्शन को आप क्या बोलोगे? फिक्स्ड वर्ड्स आप बोल दो फॉर our sudden feelings. जो एकदम से हमारी फीलिंग्स आती है ना, वो दुख की भी हो सकती है, वो सुख की भी हो सकती है, वो चीयर करने की हो सकती है, वो गुस्से की हो सकती है, ओ एम जी, सरप्राइज की हो सकती है। तो आप उनमें ये बोलते हो बेटा। आप जब किसी ने बहादुरी का काम करता है तो क्या बोलता है? ब्रेवो, ऐसा साइन मार दिया हमने, ठीक है, ब्रेवो आपने ऐसा बोल दिया बेटा। तो ये क्या है? अपने पास से कुछ भी बना लोगे नहीं बेटा, याद करनी होती है। गुरुजी आप याद करवाओगे? बिल्कुल करवाऊंगा बेटा। किस टॉपिक में? नरेशन टॉपिक में करवाऊंगा इसको मैं आपको याद। इस टॉप किस टॉपिक में याद कराऊंगा इनको मैं, लिख लो पहले ही। ये होता है ना बेटा नरेशन टॉपिक, ये नरेशन टॉपिक में याद करने की चीजें होती है। ब्रेवो आप बोल रहे हो ना, ठीक है, हाँ ब्रेवो, तो जब आप ब्रेवो बोल रहे हो वही चीज यहां, ठीक है, ये चीज यहां है, तो आप ब्रेवो बोल रहे हो तो आपने ये कुछ बेटा अलास कब बोलोगे? जब आपको दुख होगा, ठीक है। इस तरीके से अलग-अलग साउंड्स होती हैं बेटा जिनको हम पढ़ेंगे बाद में। राहुल सर आईज में प्रॉब्लम होती है व्हाइट का, बेटा बाकी कलर से रिफ्लेक्शन आता है स्टूडियो का, तो व्हाइट आप अपनी जो ब्राइटनेस है ना फोन के वो कम कर लीजिए, प्रॉब्लम नहीं होगी। ये बूढ़ा व्यक्ति भी सुबह से शाम तक ही पढ़ाता है बेटा, है ना, इसी व्हाइट में पढ़ाता हूं मैं। तो आप क्या कर लो, ब्राइटनेस को कम कर लो छुटकू, आराम से आपका सॉल्यूशन चलेगा, ठीक है पुत्र।
तो इंटरजेक्शन क्या हो गया भाई? नैरेशन टॉपिक में इस तरीके से। अच्छा अगर कोई मर गया, तुम कहोगे उर्रे ही is dead, पिटोगे। बेटा हर सिचुएशन के लिए हर एक अलग इंटरजेक्शन फिक्स है, बीच में मत घुसा देना किसी चीज को, बीच में मत घुसा देना, पिटाई हो जाएगी तगड़े वाली वो भी, ठीक है। तो सिंपल सी चीज है। तो ये दर्शन देते हैं बेटा नैरेशन टॉपिक, पता ही है आपको, ठीक है। चलो कॉपी करो आठवां, तो ये तो दर्शन है। <clears throat> तो ये बनी पार्ट्स ऑफ स्पीच। इसके अलावा, इसके अलावा कुछ और पार्ट्स ऑफ स्पीच होती हैं जिनकी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो इसी के नीचे बेटा, इसी पेज पे कर दूं ताकि एक ही पेज पे सारा आ जाए, इसी के नीचे एक नोट लिखिएगा, वो पार्ट्स ऑफ स्पीच होती हैं बेटा डेटर्मिनर। गुरुजी क्या होता है अभी नहीं बताऊंगा बेटा, डेटर्मिनर टॉपिक में ही बताऊंगा। एक आर्टिकल्स, बस ये दो और अलग चीज होती हैं जिनकी आइडेंटिफिकेशन पेपर में पूछता है, जिनकी आइडेंटिफिकेशन पेपर में पूछता है। बेटा टॉपिक कौन सा हो गया कौन सा नहीं हो गया, मैं उस हिसाब से नहीं, मैं नाउन को लहजे उसी लहजे में पढ़ाता हूं जैसे हमेशा से नाउन को पढ़ाता हूं। मैं ये नहीं देखता कि क्या हो गया क्या नहीं, ठीक है चुटको। अजीत कॉन्ग्रेचुलेशंस बेटा, क्या था सर, बहुत अच्छे से जल्द से पढ़ा और सिलेक्शन हो गया फाइनली, बहुत बढ़िया बेटा। ठीक है भाई, आगे देखते हैं बेटा। जैसे ही हम नाउन टॉपिक खत्म करेंगे ना, नाउन में हमने क्या करना है कि सारी प्रैक्टिस करा के, और मैंने जैसे कि कहा ना हम स्टाइल बदल रहे हैं, नाउन के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं आपसे ही करवाऊंगा एक टेस्ट की तरह क्लास में। तो उस हिसाब से पढ़ना कि इसके जैसे हम वोकैब के बाद टेस्ट लेते हैं ना बेटा, वैसे ही जैसे टॉपिक तो उसके बाद टेस्ट के लिए तैयार रहिएगा। तो ये हुआ मेरे दोस्त, यहां से हमारा काम सर पूरा बेस तैयार हो गया, पूरा बेस तैयार हो गया कि इस तरीके से हम चीजों को लेकर चलते हैं। तो ये था बेटा इसका एक बेसिक पार्ट जो आपको जानना बेहद ही ज्यादा जरूरी था नाउन से पहले। अब सब बच्चे इक्वल हो गए बेटा, मुझे नहीं पता ना किसका बेस तैयार है किसका नहीं, सब बच्चे अब इक्वल हो गए। अब इक्वल हुए बच्चे को पढ़ाने में बड़ा मजा आएगा, ठीक है, अब मजा आएगा सर। तो अब चालू हो जाए मेरे दोस्त नाउन टॉपिक। अब हेडिंग डालूंगा, अभी तो मैंने सिर्फ क्या लिखा था, बेसिक पार्ट। अब वो बेसिक पार्ट आपको क्लियर हो गया। अब मैं नाउन की आपकी हेडिंग डालूंगा, आखिरकार नाउन क्या होता है कैसे है वो देखेंगे हम, ठीक है। अब हम हेडिंग डाल रहे हैं डियर नाउन।
ठीक है, अब जो बेसिक आता जाएगा नाउन से रिलेटेड वो इसी में आराम से पढ़ते चले जाएंगे। नाउन, अब आया जी मजा, अब ठीक है बेटा, ठीक है, अब ठीक है। नाउन, अब मैं आपसे पूछता हूं नाउन क्या होता है बेटा? सर अभी भी तो बताया आपने नेमिंग वर्ड के हैं, कितना आसान, ना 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 छोटे, इतना आसान नहीं है। अब इसको ध्यान से पढ़ना है भाई, अब नाउन टॉपिक पढ़ रहे हैं। नाउन को हमने बोला, साथ साथ कॉपी करना मेरे दोस्त, बीच में लिख के इसको, नाउन को हमने बोला ये होता है बेटा नेमिंग वर्ड। हाँ, अब वो नेमिंग वर्ड किसका हो सकता है? सर आपने बोला नेमिंग वर्ड यानी कि वो वाकई में नेम ऑफ एनीथिंग हो सकता है, वो किसी का भी नाम हो सकता है। और इस किसी भी में भी कौन आता है बेटा? इस किसी भी में सबसे पहले आते हैं पीपल, या ऐसे करा दूं, इस किसी में भी सबसे पहले आते हैं विजिबल थिंग्स, विजिबल थिंग्स, ठीक है, या नॉर्मल लिख देते हैं विजिबल। वो चीजें नेम, नेमिंग वर्ड किनका, जो चीजें विजिबल है, या वो चीजें जो नॉन विजिबल है, यानी कि जो सिर्फ महसूस हो सकती है। भाई नेम दो टाइप की चीजों के हो सकते हैं ना। नाउन क्या है बेटा? नेमिंग वर्ड है सर, नाम है किसका, चाहे कोई चीज दिखाई दे चाहे कोई चीज ना दिखाई दे, नाम है तो नाम है नाउन। अच्छा, चीजें दिखती कौन कौन सी है सर? हमें इंसान दिखते हैं यानी कि पीपल, और हमें दिखती हैं सर थिंग्स और बाकी चीजें, मतलब फिजिकल थिंग्स, प्लेस, ठीक है, जो बाकी चीजें हैं बेटा वो हमें दिखती है, ठीक है, थिंग्स है, प्लेस है, हम नहीं बोलते, इसलिए बचपन में तुम रट्टा मारते थे name of a place, person नहीं है, वो यही था बेटा। तो यहाँ पीपल, ठीक है, यहाँ थिंग्स है, प्लेस है, एनिमल्स है, ठीक है, बाकी जो चीजें बच गई वो विजिबल में आते जाती। फील ओनली का मतलब क्या होता है सर? फील ओनली का क्या मतलब होता है? फील ओनली तो सिंपल है बेटा, फील ओनली का मतलब क्या हुआ? महसूस करना, जिनको आप सिर्फ महसूस कर सकते, दिखता नहीं है। पेन दिख रहा है, बोर्ड दिख रहा है, जयदीप सर दिख रहे हैं। फील ओनली में हैप्पीनेस नहीं दिख रही, खुशी दिखती है बेटा? नहीं दिख रही सर। खुशी दिख रही है? नहीं। सैडनेस नहीं, एंगर नहीं, लेकिन वो नाउन तो है, दिख नहीं रहे, सिर्फ महसूस कर सकते हो। एयर, हवा, सिर्फ महसूस कर सकते हो, दिखती नहीं है बेटा, महसूस कर सकते हो। अच्छा एक बात बताऊं यहाँ रुक के, मेरा वादा है आपसे बेटा, आपको ऐसा नाउन पढ़ाऊंगा, मैं पहले ही बोल रहा हूं, मैं आपको ऐसा नाउन पढ़ाऊंगा, आप पूरा ये बोलोगे सर जिंदगी में पहली बार इतने अच्छे तरीके से नाउन पढ़ा। पहले तो रट्टा मारते थे गुरुजी। ये मेरा वादा है, चैलेंज है आपसे।
सीरियसली पढ़ना बेटा, ऐसा मत मानना। अच्छा आपको एक और सरप्राइज बताऊं, नाउन से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं पेपर। आपको मैं प्रीवियस ईयर शीट दूंगा ना बेटा, प्रीवियस ईयर शीट दूंगा जब मैं प्रैक्टिस कराऊंगा आपसे इसकी क्वेश्चंस की, फिलअप्स की, इंप्रूवमेंट्स की, आपकी आंखें ना ये ये दिख रही है ना छोटी छोटी आंखें इतनी बड़ी हो जाएंगी, पता है क्यों? सुर ये बिल्कुल एग्जैक्टली आया हुआ है। हाँ सर, सीजीएल मेंस में, सीजीएल प्री में, CDS में, NDA में, CPO में, एयरफोर्स में, स्टेनो में, डी ट्रिपल एस बी में, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है छुटकू जहां ना उनका क्वेश्चन ना हो एग्जाम में। बेटा रट्टे मारने वाला नहीं पढ़ेंगे, अच्छे से समझ के, और सारे क्वेश्चन आप खुद बनाओगे। सोचो ये सीना कितना चौड़ा हो जाएगा भैया, कितने खुश हो जाओगे आप खुद से क्वेश्चन बनाओगे। तो इस तरीके से पढ़ना। कई बार बच्चा क्या करता है ना, नाउन को हल्के में ले ले, बेटा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उस्ताद है सबका, ठीक है ना। तो इसको इस चीज से देखिएगा, वो वाला नहीं जो नाउन होता, noun in name of a person, a place, a thing, वैसे वाला नहीं बेटा, वैसे वाला नाउन नहीं पढ़ना, ये मार्केट की किताब वाला नाउन नहीं पढ़ना है, पेपर वाला नाउन पढ़ना है, ठीक है ना। वो पेपर वाला नाउन पढ़ना है, कहीं तो मार्केट की किताब वाला हो, चार पन्नों वाला नाउन उठा लो, या बाकी टीचर्स करा रहे। बेटा जयदीप सर के अलावा सारे टीचर ऐसे ही करते हैं नाउन। अरे इंपॉर्टेंट है वो टॉपिक है, क्वेश्चन देख के आपकी आंखें फटी फटी रह जाएंगी। देखना मैं जब टॉपिक ये पूरा कराऊंगा। और ये मैंने एक चैलेंज किया है, आप पक्का ये बोलोगे गुरुजी thank you so much, वाकई में आपने जो वादा किया था उसी तरीके का आपने नाउन पढ़ाया और मुझसे क्वेश्चंस बन रहे हैं। ये मेरा वादा है आपसे, लेकिन सीरियस रहना और रेगुलर रहना हर क्लास में। ये नहीं एक क्लास में छोड़ दिया अगले क्लास में आके बैठ के मैं गुरुजी क्या करेंगे, भगवान थोड़ी ना है, क्लास मिस नहीं कर सकते सर, आप रेगुलर रहोगे, रेगुलर रहोगे, ठीक है। चलिए, तो मैंने बोला बेटा विजिबल में क्या आ गया, नाउन पर पीपल आ गए, और विजिबल में थिंग्स या प्लेस आ गई, और फील ओनली में तो सब फील ओनली में पड़ा हुआ है। हाँ, अब किसी भी इंसान का आप नाम रखोगे या किसी भी चीज का आप नाम रखोगे, किसी भी जगह का आप नाम रखोगे, और जो चीज दिखाई नहीं देती फील ओनली उनका भी आप नाम रखोगे, नाम तो रख दोगे हाँ, लेकिन उस नाम का करोगे क्या, क्या करोगे उस नाम का? कहते हैं सर उस नाम को सेंटेंस में यूज करेंगे। मैंने बोला अच्छा सेंटेंस में यूज करोगे कैसे सर? या तो सब्जेक्ट बनाकर, हाँ हाँ, या ऑब्जेक्ट बनाकर। लड्डू अब आएगा मजा। अब आपको क्या करना है, आप इधर जो आप लिख रहे हैं ठीक है, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा इधर कर रहा हूं बेटा। आपकी अगर कॉपी में जगह है तो साइड में कॉपी कीजिएगा, वरना नीचे कॉपी कर लीजिएगा इसके, बट अभी कॉपी मत करना, इसको कॉपी मत करना, क्योंकि मुझे पता नहीं ना मैं कितनी लाइन छोड़ने बोलूं आपको। हालांकि आप तीन लाइन का गैप छोड़ दो बेटा, बहुत है वैसे तो, तीन लाइन का गैप छोड़ दो, चार लाइन ले लो, यहां चार लाइन का गैप छोड़ दो ऐसे, लो जी <laughs> चार लाइन का गैप छोड़ दिया। वो चार लाइन का गैप छोड़ने के बाद आप कॉपी कर लो जो मैं इधर लिख रहा हूं, चार लाइन का गैप छोड़ के जो मैं इधर लिख रहा हूं बेटा वो इधर कॉपी कर लो। क्या छोड़ लो, चार लाइन का गैप छोड़ दो मेरे दोस्त, यहां कुछ लिखवाऊंगा मैं, चार लाइन का गैप छोड़ के इधर आप कॉपी करना चालू कर दो। क्या देखो बेटा, आप क्या करोगे नाउन का, आप नाउन का क्या करोगे, आप बेटा नाउन को, ठीक है हाँ, सेंटेंस में यूज करेंगे। कैसे, एज अ सब्जेक्ट ठीक है, या ऑब्जेक्ट। नाउन एज अ, उसी के नीचे कॉपी करना, नाउन एज अ सब्जेक्ट या एज एन ऑब्जेक्ट। या तो सब्जेक्ट की तरह यूज करोगे बेटा या ऑब्जेक्ट की तरह यूज करोगे, किसमें, सेंटेंस में। तो एज अ सब्जेक्ट और क्या, ऑब्जेक्ट इन अ सेंटेंस। एक सेंटेंस में बेटा या तो ये सब्जेक्ट की तरह यूज होगा या एक ये ऑब्जेक्ट की तरह यूज होगा। दिख रहा है ना, लोगो तो नहीं आ रहा उधर। एज अ सब्जेक्ट या एज एन ऑब्जेक्ट सेंटेंस में यूज होगा। चलिए इसी के नीचे आप लिखो बेटा, एक जब बेसिक सेंटेंस हम बनाते हैं तो उस बेसिक सेंटेंस में आपको एक सब्जेक्ट नजर आता है, फिर बेटा आप एक वर्ब देखते हो, हाँ, और इस वर्ब को जब आप एक्सप्लेन करते हो, खाया क्या खाया, पीटा किसको पीटा, पढ़ा क्या पढ़ा, तो जो वर्ब को एक्सप्लेन करते हो उसे वर्ब का क्या बोलते हैं बेटा, ऑब्जेक्ट। और इतना बचपन तो आपको तैयार है बेटा, जो कर्ता होता है, जो उस काम का डूअर, कर्ता की अंग्रेजी क्या होती है, डूअर, डूअर काम करने वाला जो होता है वो उसका सब्जेक्ट होता है। तो बेटा वर्ब तो वर्ब का काम करेगी, एक्शन हो, पोजेशन हो, कुछ भी। नाउन किसका काम करेगा, सब्जेक्ट का, या नाउन किसका काम करेगा, ऑब्जेक्ट का। या तो नाउन सब्जेक्ट का काम करेगा बेटा, या नाउन ऑब्जेक्ट का काम करेगा, सिंपल सी बात है। या तो वो सब्जेक्ट होगा या वो ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। जैसे इसी के नीचे आपने लिखा सुनील, हाँ, हेल्प्स, सुनील मदद करता है मोहित, मोहित की। अब बताओ कितने नाउन दिख रहे हैं, दो। तो बेटा अगर दो नाउन दिख रहे हैं तो काम भी तो कर रहे होंगे। सुनील क्या है सर, सब्जेक्ट, नाउन है, और किसका काम कर रहा है बेटा, सब्जेक्ट। मोहित क्या है सर, नाउन है, बेटा काम किसका कर रहा है, ऑब्जेक्ट। तो या तो नाउन सब्जेक्ट होगा या नाउन ऑब्जेक्ट होगा, बस सिंपल। अभी के लिए बेटा, अभी के लिए, बाकी भी जलवे हैं इसके, लेकिन बाद में, एक ही बार में थोड़ा बम फोड़ दूँगा, <laughs> आहिस्ता आहिस्ता बताऊँगा ना, अभी के लिए। अच्छा गुरुजी समझ गए, इसका मतलब अब क्यों आपने बताया, मैं बताता हूँ। अब आ जाओ इस लाइन पे। तो बेटा ये जो इंसान है, ये इंसान भी या तो सब्जेक्ट का काम करेगा इसका नाम, हाँ, या ये इंसान भी या तो ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा। ऐसे ये नेम ऑफ थिंग्स प्लेस, ये भी बेटा या तो सब्जेक्ट का काम करेंगी, हाँ, या ऑब्जेक्ट का काम करेंगी। ऐसे ही बेटा फील ओनली भी या तो सब्जेक्ट का काम करेगा ये नाम, हाँ, या ये ऑब्जेक्ट का नाम काम करेगा। बिल्कुल अभी लिखवाऊँगा। हाँ गुरुजी अब समझ गए, ठीक है, अब समझ गए हम। तो ये तो सब्जेक्ट का काम करेगा या ऑब्जेक्ट का काम करेगा, ठीक है। अब मुझे बताओ बेटा सुनील क्या है, नाउन है, क्यों, किसी का नाम है सर, किसका है सुनील, कोई इंसान है सर, उसका नाम। इसको पहचानने का तरीका क्या है फिर, पहचानना सिखा रहा हूँ बेटा मैं। नाउन, नाउन की डेफिनेशन तो समझ लिया आपने, किसी भी चीज का नाम नाउन होता है सर, चाहे वो चीज दिखाई दे या ना दिखाई दे, चाहे वो पीपल हो, थिंग हो, प्लेस हो, या कोई भी चीज ऐसी हो, ऑब्जेक्ट हो जो हमें पता ही ना, दिखता नहीं है लेकिन उसका नाम, ठीक है। अब मैं आपको पहचानना सिखा रहा हूं, कैसे पहचानोगे नाउन सर? नाउन या तो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट, बस। अब आपके मन में आया सर ग्रामर में और भी कोई है जो सब्जेक्ट बन जाएगा? मैंने बोला फिर से वही उंगलीबाजी की आदत, अभी एक चीज ढंग से समझ नहीं आई, सपने तेरे वही, वो हो गया ना नेटवर्क मार्केटिंग वाला, हाँ आठ हजार रुपए लगाओ, हाँ देख वो खड़ी तेरी बीएमडब्ल्यू, कहता कहाँ कहाँ, अरे ध्यान से देख पगले, तू ग्रुप अपना फ्यूचर नहीं देख पा रहा है क्या? कहता हाँ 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 दिख रही है बीएमडब्ल्यू दिख रही है। अबे चूजे रुक जा, बेवकूफ बना रहा है तेरा वो। इसलिए हमारी एक और गंदी आदत होती है, अभी नाउन पैदा नहीं हुआ, मैंने कहा बेटा सेंटेंस में एक वर्ब होती है, उस वर्ब का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होता है, उस वर्ब का सब्जेक्ट नाउन होता है, उस वर्ब का ऑब्जेक्ट भी नाउन होता है, तो नाउन सेंटेंस में सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का काम करता है। अब एक तुम्हारे दिमाग में सर और कौन कौन है जो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का काम करते हैं? मैंने बोला हो गया बर्बाद, अभी बच्चा पैदा हुआ है, कह रहा दौड़ाओ इसको, बेटा आहिस्ता आहिस्ता जानोगे, एक ही बार सब कुछ बता दिया ना, मेरे तो दिमाग में सारा है <laughs> एक ही बार बता दिया तो बोलेगा ये कैसा मास्टर है, इसको पढ़ाना ही नहीं आता, आहिस्ता आहिस्ता कैसे पढ़ाते हैं, बच्चे का लेवल कैसे चलाते हैं टॉपिक में। समझ आया बेटा? बेहतरीन टीचर कब बनता है इंसान? जब उसको ये बताना हो कैसे अपने बच्चे को उंगली पकड़ के कैसे उसके टॉपिक में डेवलप करते जाना है। तुम अपने आप पर हंसोगे जब मैं नाउन खत्म करूंगा, पता है क्या? अरे गुरुजी पहली क्लास में क्या समझा रहे थे यार, ए भाई साहब लुल बात इतनी आसान थी। बेटा वो तब आसान लग रही है जब तू नाउन खत्म कर चुका है, पहली क्लास में वो आसान नहीं है। समझ में आई बात? मुझे एक बात बताओ, एक करोड़ रुपए ज्यादा होते हैं या कम होते हैं? एक करोड़ रुपए ज्यादा होते हैं या कम होते हैं? बेटा इसका आंसर बदल जाएगा किस व्यक्ति से पूछ रहे हो। एक मिडिल क्लास फैमिली को बोलोगे सर एक करोड़, प्रभु आ जाए साला, मैं तो नौकरी भाड़ में गई, मैं तो एक करोड़ का सर ब्याज पे ही जिंदा रह लूंगा, बहुत बड़ा अमाउंट। ठीक है। अब मैंने बोला अच्छा अंबानी से पूछ लेते हैं, एक करोड़ कहता अरे फोन रखो, इतनी देर में तो मैं कमा लेता। दो कौड़ी की औकात है उसकी, उसके लिए एक करोड़ बड़ा अमाउंट नहीं। इसीलिए बेटा ये चीज आसान है या मुश्किल है? सर उससे पूछो जो पढ़ रहा है, उस बच्चे से पूछो, और मेरे लिए सब बच्चे एक समान है। इसलिए बेटा उस चीज में ये ध्यान रखना, इन चीजों को उसमें मत लेके आओ, आहिस्ता आहिस्ता आपका लेवल उठाओ, ठीक है। तभी तो बेहतरीन टीचर यार जयदीप सर, जयदीप सर ऐसे ही थोड़ा ना बने, तेरह साल हुए पुत्र पढ़ाते हो, आपको इतना बेहतरीन स्टूडेंट बना के निकालूंगा ना, मजा आएगा आपको चीजें जानकर, ठीक है। चलो तो सुनील हेल्प्स मोहित, ठीक है, ये सब्जेक्ट हुआ। अब बेटा सुनील नाम है, कैसे पता चला? सर क्योंकि नाम है। हाँ देखो अब सेंटेंस में कैसे पहचानोगे ये नाउन है? एक आसान सा रास्ता, किसी के मुंह से उसका नाम सुनना है तो आप क्या बोलोगे? Who, who helps मोहित। किसने की थी मोहित की मदद? किसने? अरे सुनील ने। किसने? सुनील ने। कौन आया था? वो आया था। कौन? तेरा दोस्त कौन है? हाँ, तो आप उसका नाम पूछते हो इंसान का। इसलिए जब भी किसी भी सेंटेंस में इंसान का नाम उगलवाना है तो आप एक क्वेश्चन वर्ड यूज करते हो बेटा हु। इसीलिए हु का रिप्लाई हमेशा नाउन जो है ना वो हु का रिप्लाई होगा बेटा।
जैसे देखो मैंने ये छिपा लिया या ये सेंटेंस आपको दिया, मैंने बोला मुझे बताओ who helps Mohit, who helps Mohit, आपने बोला सर सुनील, सुनील नाउन हो गया। तो हु का रिप्लाई ध्यान से सुनना बेटा, सेंटेंस में हु का रिप्लाई नाउन बनेगा। और हु का रिप्लाई कब बोल-, बोलोगे बताओ बेटा, हु का रिप्लाई कब बोलोगे? जब आप, जब आप नाउन को सब्जेक्ट की तरह यूज करोगे, ठीक है, डन। चल सर अगर ऑब्जेक्ट होगा तो भी हु, नहीं बेटा हुम। सर हुम क्यों कह रहे हो, हु रोक लो ना, नहीं बेटा चीजें बदलती हैं, क्यों मैं बताता हूँ। हुम का रिप्लाई बेटा एक बात बताओ, कॉपी नहीं करना है, रफ है। ही सब्जेक्ट होता है और जब ऑब्जेक्ट करो तो ही बोलते हो या हिम, हिम है ना। He will go there, I will meet him, तो ऑब्जेक्ट में स्पेलिंग हिम और सब्जेक्ट में ही, और वही चीज यहाँ पर रखते हैं बेटा हम, who, whom, he, him, she, her, they, them, क्योंकि हु तो प्रोनाउन है, क्योंकि उसका नाउन, नाउन का रिप्लाई बन रहा है ना, तो प्रोनाउन है। इसका रिप्लाई कौन बन रहा है, मालिक इसका नाउन है, प्रोनाउन का मालिक तो नाउन ही होता है भाई, ठीक है। तो ये देखो, who helps Mohit, sir Sunil, Sunil helps whom, sir Mohit. तो ये हुम का रिप्लाई बनेगा, ये हु का, क्योंकि सब्जेक्ट है तो किसका रिप्लाई, who का रिप्लाई, और ऑब्जेक्ट है तो किसका रिप्लाई, हुम का रिप्लाई। आपको ये चीजें बेहद आसान लग रही होंगी बेटा, लेकिन देखना अब आइडेंटिफिकेशन में ये नाउन की आपकी कितनी जबरदस्त लेवल पे मदद करेंगी। पेपर में आइडेंटिफिकेशन भी तो पूछेगा ना, नाउन की डीपली आइडेंटिफिकेशन बतानी भी जरूरी है। दूसरा देखो बेटा, थिंग्स में भी सर who बोल दें, नहीं बेटा। अब देखो, अब देखो आप अगला एग्जाम्पल कॉपी कीजिएगा, ये था एक एग्जाम्पल, अगला एग्जाम्पल कॉपी कीजिए। अगर मैंने बोल दिया बेटा आपको मोहित बॉट, मोहित ने खरीदी थी बुक्स, किताबें, मोहित बॉट बुक्स, मोहित ने किताबें खरीदी थी। बेटा मोहित सब्जेक्ट हुआ, हाँ खरीदी, क्या खरीदी बेटा, किताबें, तो किताबें ऑब्जेक्ट हुई, हाँ तो बेटा मोहित तो नाउन हो गया, हाँ किताबें भी नाउन है सर, लेकिन बेटा मोहित तो हु का रिप्लाई बन गया क्योंकि इंसान है। क्या इंसान के लिए हु और हुम आता है बेटा? थिंग्स के लिए हु और हुम मत लगा देना, चीजों के लिए, जगह के लिए हु और हुम मत लगा देना, गलत हो जाएगा। कैसे बेटा, मोहित बॉट बुक्स, मोहित ने खरीदी थी किताबें, तो मोहित ने खरीदा था कौन, कौन पागल है क्या, इंसान थोड़ी ना है। तो Mohit who bought books, Mohit, Mohit bought what, क्या खरीदा, क्या किताब, क्या। आप बेटा इनके लिए बोलते हो व्हाट, और व्हाट की स्पेलिंग चेंज नहीं होती, सब्जेक्ट में भी व्हाट होता है बेटा और ऑब्जेक्ट में भी व्हाट होता है। जैसे यू, बेटा you subject में भी यू है और ऑब्जेक्ट में भी यू है, स्पेलिंग चेंज नहीं होती, ये what what. इसलिए बेटा ये जो ऑब्जेक्ट है ये व्हाट का रिप्लाई है और वो जो है वो भी व्हाट का रिप्लाई है। इसलिए सेंटेंस में जो व्हाट का रिप्लाई होगा वो क्या होगा, नाउन होगा। आपने बोला सर इतनी चीजें जानना जरूरी, बिल्कुल जरूरी होता है। पता है कब फंसोगे? जब एक ही शब्द दो यूज कर लेगा। होम एडवर्ब भी होता है, नाउन भी, कैसे पहचानोगे बेटा? यही चीजें रिप्लाई आपकी करेंगी मदद। अब देखो इसका मतलब हमें आहिस्ता आहिस्ता समझ आ रहा है सर, हु का रिप्लाई नाउन होगा, होम का रिप्लाई नाउन होगा, व्हाट का रिप्लाई नाउन होगा, व्हाट का रिप्लाई नाउन होगा। और मेरे पुत्र अगर मैं बोलूं व्हेन का रिप्लाई एडवर्ब होगा, वाई का रिप्लाई एडवर्ब होगा, वेयर का रिप्लाई एडवर्ब होगा, हाउ का रिप्लाई एडवर्ब होगा, व्हाट का रिप्लाई नाउन होगा, हु का रिप्लाई नाउन होगा, होम का रिप्लाई नाउन होगा। क्यों? हु कौन, नाउन कौन, तो नाम बताओ। क्या खरीदा, क्या खाया, नाम बताओ। कहां गया था, एडवर्ब। क्यों गया था, एडवर्ब। कैसे गया था, एडवर्ब। कब गया था, एडवर्ब। इसलिए शब्दों को देखना बहुत जरूरी है, वरना पेपर में एग्जामिनर आपको कंफ्यूज कर लेगा। आपको लगेगा वो नाउन है, नाउन है। क्यों लगेगा नाउन है? क्योंकि बचपन से रट्टा मारा है, बचपन से रट्टा मारा है। वो रट्टा यही तो है बेटा, बचपन से रट्टा मारा है, वो रट्टा मार के तो फंसोगे फिर। इसलिए याद रखो, ये जो पहचानना सिखा रहा हूं ना, एक दो बच्चा मन ही मन में सोच रहा होगा इसकी क्या जरूरत है सर पहचानना सीख। बेटा पेपर में जब आइडेंटिफिकेशन पूछेगा सेंटेंस में आपको जरूरत पड़ती है इन चीजों की, तो चीजों को एकदम जीरो से ही चले के चलो। आसान हो गया। चलो सर अगर कोई थिंग्स है, जैसे आपने बोल दिया, उसको क्या बोलेंगे? इसको भी व्हाट बोलते हैं बेटा। व्हाट क्या, क्या। जैसे प्यार सबको बदल सकता है, भाई नफरत नहीं मेरे बच्चे, प्यार से बदलो। तो मैंने बोला love can change, love can change anybody, प्यार किसी को भी बदल सकता है। लव कैन चेंज एनीबडी, प्यार किसी को भी बदल सकता है। तो एक बात बताओ बेटा, प्यार क्या हुआ? नाउन हुआ सर। What क्या बदल सकता है? प्यार। क्या प्यार दिखाई देता? नहीं सर, फील ओनली। <laughs> प्यार दिखाई देगा? नहीं सर, फील ओनली। क्या बेटा सब्जेक्ट है, प्यार सबको बदल सकता है, नाउन है सर। तो किसका रिप्लाई है सर? What का रिप्लाई। What क्या बदल सकता है सबको? प्यार बदल सकता है सबको। तो अब आ गया सर, ठीक है, अब आ गया सर, कैसे समझ आ गया? अब बताओ बेटा, ये जो ऊपर नाउन हेडिंग रखी थी ना आपने यहां, अब इस नाउन हेडिंग में एक छोटा सा काम कर लो बेटा, आपके पास इधर जगह है, इधर लिख लो। इसका मतलब बेटा नाउन हुआ हु का रिप्लाई, नाउन हुआ होम का रिप्लाई, और नाउन हुआ व्हाट का रिप्लाई। ये बना बेटा आपका नाउन, ये बना आपका नाउन, ठीक है। चाहे ऑब्जेक्ट हो तब भी what, subject हो तब भी, क्योंकि व्हाट नहीं बदलता बेटा, what you की तरह सेम रहता है, बस हु और हुम उस इंसान में चोचले हैं। <laughs> हु तो सब्जेक्ट है, हुम तो ऑब्जेक्ट। इस तरीके से आप नाउन को पहचानते हो बेटा। लेकिन ये नाउन की अब आहिस्ता आहिस्ता पहचान और स्ट्रॉन्ग आपको बनानी है मेरे साथ, लिखिए इसको, और मेरे साथ स्ट्रॉन्ग बनानी, ठीक है।
हुआ जी काम आसान। एनिमल के लिए भी बेटा what he use करते हो बेटा। एनिमल के लिए who use होता है, लेकिन वो पेट एनिमल्स के लिए होता है, क्योंकि जो पेट एनिमल्स होते हैं ना, पालतू जानवर, उनको घर का सदस्य ही मानते हो आप, उनको इंसान ही मानते हो, इसलिए आप बोल देते हैं किसी को कुत्ते को कुत्ता कह दो तो बुरा नहीं मान जाता, मेरे कुत्ते को कुत्ता क्यों कह दिया, अरे कुत्ते को कुत्ता ही तो कहेंगे कि नहीं कुत्ता नहीं है मेरा छोटा भाई है। <laughs> तो ऐसे केस में हु, इसको पर्सोनिफिकेशन बोलते हैं, वो भी पढ़ाऊंगा बेटा इसी टॉपिक में, ठीक है, पक्का जी, शानदार, बढ़े आगे मेरे दोस्त। तो ये हुआ बेटा नाउन से रिलेटेड मामले पहले की, पहले, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सर, आगे देखते हैं। देखिए बेटा, तो हमने ये तो देख लिया सर, समझ आ गया, इस तरीके से हमने देखना है। तो नाउन पूरा एक बेस तैयार, इसी के नीचे आप एक हेडिंग डालेंगे, इसी को थोड़ा सा और देखते हुए नाउन आइडेंटिफिकेशन। क्या लिखोगे बेटा? नाउन आइडेंटिफिकेशन, कि नाउन को आप आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। आपने बोला सर अभी बता तो दिया आपने, हाँ बता दिया बेटा, लेकिन इसमें समस्याएं भी तो आएंगी, अब देखना। नाउन आइडेंटिफिकेशन, हालांकि मैंने बता दिया लेकिन इसमें कुछ समस्याएं हैं बेटा, अब उनको देखेंगे। सबसे पहला नाउन आइडेंटिफिकेशन में पहला कॉन्सेप्ट क्या, देखो बेटा, नाउन जो है ना अपने आप में एक वर्ड जो है वो नाउन हो सकता है, अपने आप में सिंपल एक वर्ड होगा जो अपने आप में नाउन बन जाएगा। अभी मेरे को आपको बहुत कुछ सिखाना है इसी में, देखना ना आप घूम जाओगे, ठीक है, वेरी गुड। आपने क्या बोला, नाउन एक वर्ड होता है बेटा जो नाउन बन जाता है, लेकिन जब वो वर्ड एक नाउन बनता है तो वो वर्ड किसका रिप्लाई होता है, अभी ये भी बताया, या तो हु का या होम का या पुत्र जी व्हाट का रिप्लाई होता है। आपने बोला सर इसमें कौन सी बड़ी बात है, बड़ी बात अभी आएगी, रुक अभी बनाता हूं तेरे को हीरो, <laughs> रुक। कैसे बेटा बड़ी बात आएगी, अगर वो इसका रिप्लाई ना दे तो फिर नहीं घबराने का बेटा, फिर तो गड़बड़ हो जाएगी छोटू। तो अगर वो हु का, होम का, व्हाट का रिप्लाई आपको देता है तो वो बड़ा ही आसान है, ठीक है। ये वर्ड में तो आपको पहचान लिया, आपने बोला सर ये तो मस्ती का काम है, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, इससे आसान क्या होगा। मैंने बोला अच्छा, लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आ गया बेटा। क्या ट्विस्ट आ गया? कई बार सेंटेंस में क्या करेगा वो, आपके साथ एक गेम खेलेगा। पता है क्या गेम खेलेगा वो? करेगा नाउन, नाउन तो होगा लेकिन काम एडजेक्टिव का कर लेगा। सर ऐसा मत बोलो, घबरा सा रहा हूं मैं। नाउन नाउन तो होगा लेकिन वो काम एडजेक्टिव का कर लेगा, ठीक है। कई बार आप नाउन ढूंढने जाओगे तो मैं वहां प्रोनाउन रखा हुआ मिल जाएगा, है। कई बार नाउन ढूंढने जाओगे वो एडवर्ब का काम करता हुआ नजर आ जाएगा। आप बोलो सर हम कैसे पहचानेंगे इसको, फिर आपको सिखाया है बेटा, अब देखो कैसे पहचानो, ध्यान से सुनो पुत्र। सबसे पहले तो आपने ये ध्यान रखना है, जो इसमें पहला स्टार है क्या, कि जो प्रोनाउन है, हाँ पगले वो भी तो हो सकता है इन प्लेस ऑफ नाउन।
तो ये नहीं गुरुजी आपने तो कहा था जो नाउन की जगह आएगा, ये पहला स्टार हो गया बेटा, जो नाउन की जगह आएगा हाँ वो प्रोनाउन होगा। हाँ जरूरी है कि हु का रिप्लाई सिर्फ नाउन दिखे एग्जाम में आपको, नहीं, ये भी तो हो सकता है। कैसे देखे, मैंने बोला बेटा ही, हाँ he will help her. देखो बेटा हर क्या है, ऑब्जेक्ट मदद करेगा किसकी, हर की। अच्छा ही क्या है, सब्जेक्ट। और अभी अभी आपने कहा था गुरुजी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट तो नाउन बनते हैं, मैंने बोला बिल्कुल बेटा, तो ये भी तो हो सकता है, ठीक है, ये भी तो हो सकता है कि जो नाउन है हाँ उसकी जगह प्रोनाउन आ जाए। पहला देखो छोटी सी बात है लेकिन दिमाग में से क्लियर तो हुई, क्योंकि ये भी तो हु का रिप्लाई है। Who will help her, he, he will help whom, her. तो सर आपने तो कहा था हु और होम का रिप्लाई नाउन होता है तो प्रोनाउन आ गया, क्यों? क्योंकि बेटा प्रोनाउन नाउन की जगह ही आता है, तो ऐसा भी हो सकता है। देखो पहले पॉइंट ने थोड़ा और आपका दिल हल्का किया ना, आपने जो इधर आइडेंटिफिकेशन सीखी थी उसमें एक नई चीज ऐड हो गई। दूसरा स्टार, इसी कॉन्सेप्ट का बेटा दूसरा स्टार क्या बेटा जी, एक बात ध्यान रखिएगा, नाउन, हाँ सर नाउन, हाँ एज एन एडजेक्टिव भी दिख सकता है, है सर एडजेक्टिव तो वो होता है जो नाउन प्रोनाउन में बात में बात में डिटेल ऐड करे, बिल्कुल। अब देखना क्या करता हूं बेटा, नाउन एज एन एडजेक्टिव भी हो सकता है। अभी अभी आपने क्या पढ़ा, नाउन सब्जेक्ट होता है, नाउन ऑब्जेक्ट होता है, और अब आप क्या देख रहे हो, नाउन आइडेंटिफिकेशन में प्रॉब्लम, नाउन एडजेक्टिव भी हो सकता है। ओ पेपर में देखना होगा, कैसे से देखेंगे सर? देखो बेटा, मैंने बोला gold was bought by her, उस लड़की के द्वारा सोना खरीदा गया था, उस लड़की के द्वारा सोना खरीदा गया था। तो आपने बोला बेटा gold was bought by her, तो गोल्ड क्या हुआ, नाउन। बेटा ये नाउन किसका काम कर रहा है यहां, सब्जेक्ट का सर, सब्जेक्ट का, ठीक है, सब्जेक्ट का सर, नाउन है और सब्जेक्ट का काम कर रहा है गुरुजी। हाँ लेकिन एक बात बताओ, देखो मैं क्या करूंगा, मैंने कहा बेटा I bought, मैंने खरीदा था, I bought मैंने खरीदी थी, हाँ देखना बेटा ध्यान से देखना, I bought हाँ गोल्ड रिंग्स, अब तुम गए, मैंने खरीदी थी सोने की अंगूठियां, मैंने खरीदी थी सोने की अंगूठियां, I bought gold rings. अब आपका पूरा दिमाग घुमा देगा, कैसे? देखो बेटा आपने बोला सर अंगूठियां मैंने खरीदी थी अंगूठियां, तो I bought what, I bought what, अंगूठियां sir, I bought what, अंगूठी सर, नाउन अंगूठियां हुई, इसको हटा दो बेटा। देखो I bought rings, मैंने खरीदी थी क्या, अंगूठियां, I bought rings, मैंने खरीदी थी क्या, अंगूठियां, अंगूठियां क्या हुई बेटा, नाउन।
अच्छा किसकी थी? सोने की। अरे सोना तो नाउन होता है, लेकिन नाउन होता है तो मैं क्या करूं? मुझे ये बताइए सेंटेंस में क्या है, पागल मत बना। नाउन होता है गोल्ड। किसने कहा तेरे को गोल्ड नाउन होता है? सर रट्टा मारा था मैंने। बोला रट्टा नहीं मारेगा, सेंटेंस में बताइए गोल्ड क्या है। यहां ये गोल्ड क्या है? नाउन, क्योंकि व्हाट का रिप्लाई था। यहां ये व्हाट का रिप्लाई है नहीं, ये गोल्ड किसमें डिटेल ऐड कर रहा है? नाउन में। और जो नाउन में डिटेल ऐड करे वो क्या होता है? एडजेक्टिव। तो पागलों की तरह पेपर में यह मत कह देना ये नाउन है, फंस जाओगे। ये नाउन यहां एज एन एडजेक्टिव है, तो मेरे शेर पुत्र आपको इसे एडजेक्टिव ही कहना होगा। आप इसे पागलों की तरह नाउन नहीं कह सकते, ठीक है, आप फंस जाएंगे। तो आप बोलोगे I bought gold rings, मैंने खरीदी थी सोने की अंगूठियां। तो ये बना मेरे बच्चे ये बात। तो नाउन एज एन एडजेक्टिव है, gold was bought by her और I bought gold rings, ये उसमें डिफरेंस आ जाता है। कहानी बेहद आसान, कहानी बेहद आसान। ठीक है मेरे दोस्त, कोई भी किसी भी प्रकार की समस्या <clears throat> तो रटने का नहीं, क्या करने का? सीखने का। ठीक है, क्या करने का? सीखने का। तो I bought gold rings, आसान हुआ मेरे दोस्त। सर इस पॉइंट से भी आपने कुछ सिखाया, समझे, फूक फूक के कदम रखना है। ऐसा भी हो सकता है कि वो चीज कुछ और बन जाए और हम पागलों की तरह पूछे गोल्ड क्या होता है, नाउन होता है। मेरे कहता गोल्ड क्या होता है, सर सेंटेंस लिख दो, मेरे को क्या पता क्या होता है। <laughs> क्या पता सेंटेंस में क्या बना दे गुरुजी, समझ रहे हो? तो बेटा किसके साथ हमने ये इसके साथ देखा, किसके साथ, इसके साथ देखा। अगला स्टार लगाइए, अगला स्टार लगाइए, ठीक है। हाँ अब देखना बेटा, अगले स्टार में मैंने बोला एडवर्ब है, मतलब सर एडवर्ब का भी ध्यान रखना बेटा। हाँ, कहाँ कहाँ बड़ी बड़ी आंखें कर रहा है अभी देख, एडवर्ब, एडवर्ब का भी ध्यान रखना। कैसे सर? देखो बेटा, मैं आपको एक सेंटेंस लिख रहा हूं, मैंने लिखा ही वेंट होम, वो घर गया था, ही वेंट होम। तो क्या है यहां होम नाउन है? नहीं बेटा, ना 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 ना, he went what, he went what, he went what, he went home, नहीं सर, ही वेंट वेयर। अब एक बात बताओ बेटा, वेंट क्या हुआ? एक्शन। सो मेरे शेर पुत्र ये बताओ, ये होम किसका रिप्लाई है? वेयर का रिप्लाई। वो गया था, कहां गया था, कैसे गया था, क्यों गया था, कब गया था, ये सब क्या होता है बेटा? ये सब होते हैं मेरे बच्चे एडवर्ब। तो पागलों की तरह ये मत कह देना होम तो नाउन होता है, घर घर घर।
घर है घर, नाउन नहीं बेटा। अब समझ गए मेरे वाला नाउन मैं तो डिफरेंस है बेटा, चीजों को पहचानना है। एडवर्ब है सर। अगर मैं बोल दूं इसी में I love, I love my home, मैं अपने घर से बहुत प्यार करता हूं। I love what? My home. तो माई तो एडजेक्टिव को भैया डेटर्मिनर बाद में पढ़ाऊंगा बेटा, डेटर्मिनर अभी बताया नहीं मैंने, लेकिन मेरे पुत्र होम के अब नाउन है सर, क्यों? क्योंकि व्हाट का रिप्लाई है बेटा, और इसका ऑब्जेक्ट है, इसका ऑब्जेक्ट है मेरे बच्चे, और किसका रिप्लाई है? व्हाट का। तो ये होम अब यहां नाउन है, क्योंकि मेरे बच्चे अब ये व्हाट का reply, I love what? My home. My क्या है सर? डेटर्मिनर है, एडजेक्टिव कह सकते हो अभी, क्योंकि नाउन के बारे में बता रहा है, बात की बात है, बाद में डेटर्मिनर आपको पढ़ाऊंगा अभी आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता, एकदम से रायता नहीं फैलाएंगे। क्या हुआ, क्या हुआ, तेरे को तो बेसिक आता था, अरे कदम क्यों लड़खड़ा रहे हैं, बेसिक तो आता था तेरे बेटा। यही ईगो है हमारी। क्या होता है जब टीचर बेसिक पढ़ा रहा होता है तो हम सोचते हैं, हम सोचते हैं अरे ये तो मेरे को आता है। मेरे पुत्र आपको मैं फिर से याद दिला दूं, आपको मैं फिर से याद दिला दूं, क्या याद दिला दूं? आप उस टीचर के पास पढ़ रहे हैं जिसने रैंक होल्डर्स दिए हैं, जो तेरह साल, तेरहवां साल है मुझे पढ़ाते हुए, जिसके पास इतना अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, इतना अच्छा टीचिंग स्टाइल है। तो पुत्र वो टीचर अगर कुछ कह रहा है तो सोच समझ के कह रहा होगा। बेटा आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है, अपनी ईगो को कभी आड़े मत आने देना। भले ही आपको वो बेसिक आता हो, लेकिन मेरे साथ पढ़ना, क्योंकि उस बेसिक को मैं कैसे कैसे आहिस्ता आहिस्ता यूज करके आपको किस तरीके के टॉपिक कराऊंगा, आपको बड़ा अच्छा लगेगा। इसलिए मैं आपको हाथ जोड़ के कह रहा हूं कि जिसके पास आए हो उसे देख तो ले एक बार किन से पढ़ रहे हो। आप उनसे पढ़ रहे हो, लाइब्रेरी में आजू बाजू देखो बेटा, मेरा वादा है आपसे 90% बच्चा जयदीप सर से इंग्लिश पढ़ रहा होगा। आप पूछ लो एक बार लाइब्रेरी में आजू बाजू कि कैसा पढ़ाते हैं सर, हर कोई स्टूडेंट आपको बोलेगा दिल से और अच्छा पढ़ाते हैं, ये मेरा वादा है आपसे। तो बेटा उस टीचर की रिस्पेक्ट करो, उस टीचर के कंटेंट की रिस्पेक्ट करो, और रिस्पेक्ट कैसे होगी? पेशेंस रख के पढ़ो। अगर इजी लगती है चीजें, जब इजी चल रही हो तो स्पीडोमीटर पे क्लास देख लो, लेकिन चीजों को स्किप मत करना, भूल कर भी स्किप मत करना, वरना चीजें बदल जाएंगी बेटा। जब जब स्किप करने का मन करे तो तब तब देखना क्या क्या आपको वहां है, ये चेहरे कामयाब बनाए हैं, अब आपकी बारी, ठीक है। अब दोबारा से देखो बेटा, अब आपको मुझे एक और चीज बतानी है। क्या चीज बतानी है गुरुजी? कुछ याद आ रहा है क्या? देखो बेटा, Love can change anything, प्यार किसी भी चीज को बदल सकता है। बेटा लव क्या था? नाउन, क्योंकि सब्जेक्ट था। यहां मैंने क्या लिखा? I love my home. बेटा यहां लव, मैं प्यार करता हूं अपने घर से, ये क्या है? वर्ब। देखा बेटा जज्बात बदल गए। अब आपसे कोई पूछे, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा, अब आपसे कोई पूछे, अब आपसे कोई पूछे बेटा कि मुझे ये बताइए ये लव क्या होता है, नाउन या वर्ब? आपने बोला भाई सेंटेंस बता दो, सेंटेंस बता दो, मैं ऐसे नहीं बताता, मैंने रटना छोड़ दिया। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच सेंटेंस के हिसाब से पहचानेंगे, पार्ट्स ऑफ स्पीच उस वर्ड के यूज के हिसाब से पहचानेंगे, क्योंकि सेम वर्ड अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच में यूज हो सकता है। ठीक है बेटा, तो इसी के नीचे एक प्यारा सा नोट लिखेंगे, आप बोलोगे पार्ट्स ऑफ स्पीच। ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच वर्ड के सेंटेंस में यूज के अकॉर्डिंग, यूज के अकॉर्डिंग आइडेंटिफाई की जाएगी, आइडेंटिफाई की जाती है या की जाएगी। So according to the use of the word in a sentence, we have to identify the parts of speech of that particular word. If you want to write down this particular statement by using the English language, you can write it just like, according to the use of the word in a sentence, we have to identify the parts of the speech of that particular word. Are you getting my point? चलिए बेटा, हिंदी अंग्रेजी दोनों में बोल दिया पुत्र। पार्ट्स ऑफ स्पीच वर्ड के सेंटेंस में यूज के अकॉर्डिंग आइडेंटिफाई की जाती है। सीधा मत बताओ डायरेक्ट क्या आप ऐसा करते हो, ठीक है, ठीक है, ये ध्यान रखना बेटा, ऐसा मत करना कि डायरेक्ट सर हम ऐसे पूछे। तो नाउन को जब आप फेस करते हो तो आपके सामने ये ये प्रॉब्लम आएंगी। नाउन की जगह प्रोनाउन दिख सकता है, नाउन एडजेक्टिव की तरह दिख सकता है, नाउन और एडवर्ब का थोड़ा डिफरेंस हमें पता है सर, पता है, वो देखना है, ठीक है। ये हुआ इसका पहला कॉन्सेप्ट। नाउन जब एज अ वर्ड आएगा बेटा, जब नाउन एज अ वर्ड आएगा तो आपको नाउन ऐसा दिखाई देगा। ये हुआ इसका पहला कॉन्सेप्ट, ठीक है जी। अब मुझे आपको पढ़ानी है नाउन फ्रेज, है वो इसी का कॉन्सेप्ट है बेटा। हमारी मेन हेडिंग क्या है? नाउन के आइडेंटिफाई करना। आपने बोला सर हमने सीख तो लिया नाउन को आइडेंटिफाई करना, देखो ना कितना अच्छा सीखा। मैंने बोला लेकिन अभी इसमें ये नाउन अब बड़ा हो जाएगा और नाउन फ्रेज बनेगा। तो अब जो हेडिंग डलेगी बेटा, इसी के नीचे हेडिंग डलेगी आपकी नाउन फ्रेज।
कि नाउन फ्रेज क्या होती है सर, अब हमें यह समझना होगा कि नाउन फ्रेज क्या होती है, अब हमें यह समझना होगा। नाउन फ्रेज क्या होती है, अब हमें यह समझना होगा। तो ये थी आज की हमारी कहानी। अब नाउन फ्रेज ना चालू कर पाऊंगा ना खत्म, टाइम है कम। अब अगले सेशन में मैं आपसे मुलाकात करूंगा। अब अगली बात, मैंने बोला था नाउन फ्रेज अगली क्लास में होगा, इसका मतलब नाउन फ्रेज किसका हिस्सा है बेटा? नाउन फ्रेज नाउन आइडेंटिफिकेशन का ही एक हिस्सा है बेटा, कि नाउन को आपने आइडेंटिफाई करना सीख लिया, सिर्फ और सिर्फ किस तरीके से आपने उसको सीखा, एक वर्ड के तरीके से। सेंटेंस में एक वर्ड नाउन होगा जो हु, हुम या व्हाट का रिप्लाई बनता है। आज पढ़ते हैं बेटा उसे सेकंड क्लास, यहां से आज की अब स्टार्ट होती है। सर ये नाउन फ्रेज क्या है बेटा? नाउन फ्रेज तब समझ आएगा जब पहले एक बार आप थोड़ा सा फ्रेज के बारे में मेरे से इंफॉर्मेशन ले लीजिए कि आखिरकार ये फ्रेज क्या होती है, क्योंकि अगर आपको फ्रेज का ही नहीं पता तो नाउन फ्रेज भी आपको नहीं पता चलेगी। फ्रेज क्या होती है, चलिए पहले सबसे पहले हम यहां जान लेते हैं, इसी के नीचे आप लिखेंगे फ्रेज। बेटा फ्रेज होती है कलेक्शन ऑफ वर्ड्स। क्या बोला मैंने? Collection of words. जब आप वर्ड्स की कलेक्शन देखते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? फ्रेज। My dear students, जब आप वर्ड्स की कलेक्शन देखते हैं तो उसे हम बोलते हैं फ्रेज। जैसे कि मैंने आपको कहा था, जब आप लेटर्स की कलेक्शन करते हैं तो जब आप लेटर्स की कलेक्शन करते हैं तो बनता है वर्ड, और वर्ड की कलेक्शन करते हैं तो बनता है फ्रेज। कुछ इस कहानी को आप ये कह सकते हैं, ठीक है सर। और वो वर्ड्स की कलेक्शन को, उस गुच्छे को हम क्या बोल देंगे? फ्रेज, ठीक है। दूसरी बात, आप बोलोगे सर अगर हम फ्रेज की बात करते हैं पुत्र कि भाई वर्ड्स की कलेक्शन को आप फ्रेज बोलने लग रहे हो, हाँ, तो आपके सामने एक और समस्या आएगी, सर वो तो सेंटेंस होता है <laughs> वो तो सेंटेंस होता है गुरुजी, वो तो सेंटेंस होता है। हाँ, क्योंकि वर्ड्स की कलेक्शन तो सेंटेंस नहीं बेटा, सेंटेंस होता है, ध्यान दीजिएगा, रफ है बेटा, इसको कॉपी नहीं करना, कॉपी करना, जिसमें सब्जेक्ट भी हो, अपनी वर्ब भी हो, बाकी आगे कोई चीज हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो उसके पास अपनी एक वर्ब होगी, अपना एक सब्जेक्ट होगा, उसे हम बोलते हैं बेटा सेंटेंस। सो सेंटेंस और फ्रेज में क्या फर्क है? फ्रेज तो सेंटेंस का एक हिस्सा है, पार्ट ऑफ सेंटेंस, सेंटेंस नहीं है। तो फ्रेज अपने आप में क्या है बेटा? पार्ट ऑफ सेंटेंस है, सेंटेंस नहीं है। इस बात को याद रखो, क्योंकि सेंटेंस का मतलब है सब्जेक्ट और उसके अपने आप में एक वर्ब होना। तो सर फ्रेज क्या काम करेगी? फ्रेज क्या काम करेगी? कलेक्शन ऑफ वर्ड्स होगी, और क्या होगी बेटा? Part of sentence. Part of sentence होगी, ये अपने आप में सेंटेंस नहीं होगी।
क्योंकि सेंटेंस क्या, अब देखो यहीं पर लिख लेना, क्योंकि सेंटेंस क्या होता है बेटा, सेंटेंस होता है सर जिसके पास अपना एक सब्जेक्ट होती है, अपनी एक वर्ब होती है, और बाकी चीज आगे हो या ना हो, ठीक है, ये बोलते हैं हम सेंटेंस को। तो इस सेंटेंस में छिपी रहती है फ्रेज। कैसे पहचानेंगे गुरुजी, वो सिखाऊँगा अभी। तो यहाँ से हमने इस चीज को जाना, कलेक्शन ऑफ वर्ड्स फ्रेज होती है बेटा, ठीक है, और उस फ्रेज को हम देखें तो वो कहाँ छिपी होती है, सेंटेंस में छिपी होती है। आपको पहचाननी पड़ेगी बेटा, आपको ढूंढनी पड़ेगी, अच्छा ये रही वो फ्रेज। तो फ्रेज सेंटेंस का हिस्सा होती है, सेंटेंस में छिपी होती है। कैसे पहचानेंगे अब उसको देखेंगे, ठीक है। कलेक्शन ऑफ वर्ड्स होती है। हाँ, फिर दूसरी अपने आप में बात में इसके नीचे लिखिएगा ध्यान से, how to identify a phrase, how to identify a phrase. Sir फिर कैसे पहचानूं फ्रेज में, आप तो हमें एक सेंटेंस लिख के दे दोगे, जैसे बेटा कॉपी नहीं करना है, जैसे मैंने <clears throat> ये लिख दिया I bought, copy नहीं करना है, I bought my favourite book, मैंने अपनी फेवरेट बुक खरीदी थी। मैंने बोला फ्रेज छाटो, <laughs> आपने बोला हमें क्या पता गुरुजी, आपने सिखाया ही नहीं। हाँ हम ये कह सकते हैं ये सेंटेंस है, है ना, ये सेंटेंस तो है, फ्रेज छाटो इसमें से। सर नहीं पता, क्यों नहीं आती छाटनी, सिखाओ, वो सिखा रहा हूँ बेटा कैसे आप फ्रेज पहचानोगे, how to identify a phrase. Phrase को कलेक्शन ऑफ वर्ड्स तो बन गई, लेकिन पहचानू कैसे गुरुजी उसको, उसके लिए आपको क्या करना होगा बेटा, ध्यान से सुनना, how to identify a phrase, कैसे, कैसे, टाइप्स ऑफ फ्रेज को पढ़ के। अगर मैं आपको टाइप्स ऑफ फ्रेज बता दूँ <laughs> तो आप तुरंत फ्रेज पहचानना सीख जाएँगे। और कितने होते हैं इसके सर, टाइप्स ऑफ फ्रेजेस कितनी होती हैं बेटा, बहुत सारे टाइप्स होते हैं। सो टाइप्स ऑफ फ्रेज आप देखोगे, टाइप्स ऑफ फ्रेज क्या होते हैं, तो मैंने बोला इसके होते हैं बेटा मैनी टाइप्स, बहुत सारे टाइप्स होते हैं। तो सर पढ़ाओ फिर, तभी तो हम छांटना सीखेंगे। बहुत सारे टाइप्स होते हैं। हाँ, अब बहुत सारे टाइप्स होते हैं, उसमें से, उसमें से नाउन फ्रेज भी एक टाइप होता है। नाउन फ्रेज, हाँ नाउन फ्रेज क्या होगा, टाइप्स ऑफ फ्रेज में से एक टाइप है। नाउन फ्रेज क्या है बेटा, ये noun phrase types of phrases में से, टाइप्स ऑफ फ्रेजेस में से एक टाइप है, एक टाइप है। तो सर पढ़ाओ कितनी टाइप की होती हैं ये फ्रेज, बेटा बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। जैसे, जैसे आपने क्या बोला, नाउन फ्रेज होती है, एक पढ़ाऊँगा अभी नाउन फ्रेज। फिर क्या होती है सर बेटा, एडजेक्टिव फ्रेज, हाँ। फिर क्या होती है सर, एडवर्ब फ्रेज गुरुजी। फिर क्या होती है, जिरिंड फ्रेज। फिर क्या होती है, ओ भाई साहब बस बस बस, इन इन्फिनेटिव फ्रेज, बस सर बस बस।
सर टॉपिक वाइज पढ़ाना, फिर नाउन में हमें नाउन फ्रेज पढ़ा दो वरना ये दिमाग फेल हो जाएगा। नाउन में नाउन फ्रेज पढ़ा दो सर, एडजेक्टिव में एडजेक्टिव फ्रेज पढ़ लेंगे सर, प्रेपोजिशनल फ्रेज, ठीक है। तो जो जैसी जब रिलेट करती चली जाएगी टॉपिक वाइज पढ़ेंगे, इस बात को याद रखना। अभी कौन सा टॉपिक चल रहा है? नाउन। तो नाउन टॉपिक में क्या पढ़ोगे? नाउन फ्रेज, सिंपल सी बात। तो ये है noun phrase, adjective phrase, adverb phrase. हाँ, तो आपने क्या बोला? टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। ये पता है मैं क्यों लिखवा रहा हूं? ताकि किसी भी बच्चे को मात्र क्या एक परसेंट भी डाउट ना रहे कोई, ठीक है। तो ये चीज अपने दिमाग में रखिएगा। चलो एक बार वाइंड अप करते हैं। फ्रेज क्या होती है बेटा? सर कलेक्शन ऑफ वर्ड्स होती है, ठीक है। उसको कलेक्शन ऑफ वर्ड्स को हम फ्रेज बोलते हैं। आपने बोला ओके, कहां मिलती है ये? सर सेंटेंस के अंदर मिलती है, सेंटेंस के अंदर मिलती है। आपने बोला ओके सर। सर सेंटेंस के अंदर कैसे ढूंढूंगा? बेटा फ्रेज ढूंढी जाएगी उसके टाइप के हिसाब से। ओके, कितने टाइप होते हैं बेटा? बहुत सारे टाइप होते हैं, ठीक है। उनमें से एक टाइप क्या है? नाउन फ्रेज है सर। कैसे पहचानोगे नाउन फ्रेज को? अब सिखाओगे सर। इसका मतलब अब मेरा क्वेश्चन बदल गया। अब मेरा क्वेश्चन ये नहीं है how to identify a phrase, नहीं, अब मेरा ये क्वेश्चन है how to identify a noun phrase. मेरा क्वेश्चन बदल गया। फिर मैं एडजेक्टिव में सिखाऊंगा how to identify an adjective phrase, preposition तो प्रेपोजिशनल फ्रेज, एडवर्ब तो एडवर्ब फ्रेज, जिरिंड तो जिरिंड फ्रेज। इस तरीके से हम इन चीजों को पढ़ेंगे तो कहानी मुश्किल नहीं, आसान हो जाएगी। तो जब हमने यहां तक इसको देख लिया बेटा, तो अब इसके नीचे जो हमारी हेडिंग डल गई वो हेडिंग डल गई how to identify a noun phrase. इसके नीचे लिखो how to identify a noun phrase. एक नाउन फ्रेज को कैसे हम आइडेंटिफाई करें, how to identify a noun phrase. किसको बोलते हैं सर नाउन फ्रेज? आओ एक नाउन फ्रेज का एक बढ़िया सा प्यारा सा एक नुस्खा हो जाए। देखो बेटा, नाउन फ्रेज बराबर है किसके सर? बराबर है किसके? देखो बेटा, जब आप नाउन यूज करते हैं, जब आप ये रफ है ये कॉपी नहीं करोगे बेटा, जो मैं अभी ब्लू से लिख रहा हूं वो रफ है, ये कॉपी नहीं करना, कॉपी आप यहां पे लिखवाऊंगा जो वो करेंगे। क्या होता है छुटकू, क्या होता है, ध्यान से सुनेगा। <clears throat> मैंने एक नाउन यूज किया, हाँ, और नाउन के बारे में जो कुछ बताए वो क्या होता है बेटा? एडजेक्टिव। नाउन के बारे में जो कुछ बताए वो क्या होता है? एडजेक्टिव। और कौन कौन है सर जो नाउन के बारे में बता लेते हैं? बेटा आर्टिकल्स। अच्छा गुरुजी, और कौन है जो नाउन के बारे में कुछ बताता है? बेटा डेटरमिनर्स। सर ये डेटरमिनर क्या होता है बता दो ना, सर में दर्द कर रखा है इसने।
आर्टिकल पता है ये दा होते हैं, एडजेक्टिव पता है इसके बारे में, बोलेगा अच्छा बोलेगा या बुरा बोलेगा। ये डेटरमिनर क्या होते हैं गुरुजी? बेटा डेटरमिनर होते हैं जो नाउन को थप्पा लगा देते हैं, जो नाउन को फिक्स कर देते हैं। डेटरमाइन करने का हिंदी में बराबर में मीनिंग क्या होगा? फिक्स करना। जैसे आ, गाड़ी है किसकी? अरे अरे मेरी गाड़ी है भाई, अरे कौन सी, अरे ये वाली गाड़ी भाई, अरे वो वाली गाड़ी, अरे एक गाड़ी, दो गाड़ी, तीन गाड़ी, चार गाड़ी, अरे पांच गाड़ी, अरे वो वाली गाड़ी, अरे ये गाड़ियां। ये जो शब्द है बेटा, ये सारे के सारे शब्द किसके लिए आ रहे हैं? नाउन के लिए। तो इसके पिताजी नाउन, इसके पिताजी नाउन, इसके पिताजी नाउन। अगर मैं नाउन हटा दूं, हाँ ये सब का कोई अर्थ ही नहीं है, इन सब का कोई अर्थ नहीं है, सब अब बर्बाद हो गए। क्यों? क्योंकि इनका मालिक तो नाउन है बेटा। तो सर अरे इन सब को जोड़कर हाँ नाउन फ्रेज बनती है। इसका मतलब ये होगा मेरे बच्चे, ध्यान से सुनेगा, मैं जरा लिख दूं बैठ के नीचे। अगर मैं ये कहता हूं मेरे पुत्र कि यहां पर आपको दिखाई देगा अपने आप में एक मेन नाउन जो इनका पिताजी है, जो मेन कर्ता धर्ता है। हाँ नाउन के बारे में थोड़ा और इधर लिखता हूं वरना इधर जम जगह कम पड़ेगी, ठीक है। जो कि मेन नाउन होगा बेटा वो कहां हो जाएगा? यहां हो जाएगा। मेरे पुत्र नाउन के बारे में जो इंफॉर्मेशन दे वो क्या हो सकता है सर? वो एडजेक्टिव हो सकता है। जो नाउन के बारे में इंफॉर्मेशन दे, हाँ वो क्या हो सकता है सर? वो आर्टिकल हो सकता है। और जो नाउन के बारे में इंफॉर्मेशन दे और वो क्या हो सकता है गुरुजी? वो डेटरमिनर हो सकता है, ठीक है। आर्टिकल में क्या आ गया? ए, एन, the. हाँ एडजेक्टिव में क्या आ गया? नाइस, बैड, फेवरेट, ठीक है, ब्यूटीफुल, हैंडसम, कुछ भी। डेटरमिनर में क्या आ गया? दिस, हाँ, दैट, हाँ, दीज, हाँ, दोज, हाँ, माई, हाँ, योर, हाँ, अवर, फलाना ढिमकाना, इतने सारे डेटरमिनर होते हैं। गुरुजी सारे लिख दो। अरे बेटा वो तो डेटरमिनर टॉपिक में देखेंगे, सारे लिख, वो तो डेटरमिनर टॉपिक में देखेंगे, लेकिन लड्डू अभी इतना पता होना चाहिए। हाँ जी, अगर मैं ये कहूं मेरे पुत्र, इनको जोड़कर ये जो गुच्छा बन रहा है ना, इनको जोड़कर ये जो गुच्छा बन रहा है, हाँ इसी को बोलते हैं मेरे पुत्र नाउन फ्रेज। कितना आसान हो गया सर। तो क्या फर्क पड़ा बेटा जी? पीछे देख, इधर आपने एक शब्द छीट छाटा था बस नाउन, इधर आपने एक शब्द छाटा था, एक वर्ड छाटा था, वो नाउन था। अब नाउन के साथ हाँ वो क्या हो गया, गुड़ के साथ मक्खियां आ गई। हैं, मैं एडजेक्टिव आ जाऊं, आ जा, अरे मैं डेटरमिनर आ जाऊं, आ जा, अरे सर मैं आर्टिकल आ जा, तीनों जुड़ गए नाउन फ्रेज। क्योंकि ये भी तो नाउन का ही हिस्सा है, ये भी तो नाउन का ही परिवार है। <laughs> तो अब तक आपने सिर्फ नाउन छाटना सीखा, अब नाउन फ्रेज भी आ गई, क्या बड़ी आफत हो गई।
सीखो ना बेटा, नाउन पढ़ने में तभी तो मजा आएगा, एकदम बेस से बनाते चलो ना। तो आपने ये चीज देखा, चलो बेटा यार ऐसे ही डब्बा बनाना है, बिल्कुल ऐसे ही नोट्स बनाने हैं, ठीक है। अब ध्यान देना बेटा, एग्जाम्पल कराओ सर, मजा आ जाएगा, तुरंत पहचानोगे कैसे, ध्यान से सुनो बेटा। यहां इसका एक एग्जाम्पल है, गर्मा गर्म मुंह मत जलवा लेना, ध्यान देना। मैंने बोला बेटा I bought, मैंने खरीदी थी। अब वही एग्जाम्पल लिख रहा हूं छोटे, I bought, हाँ मैंने खरीदी थी my favourite car, मैंने अपनी फेवरेट कार खरीदी थी सर। अब बता बेटा आपने क्या खरीदी थी? सर गाड़ी खरीदी थी। I bought what बेटा, I bought what sir car. इसका मतलब ये हुआ मेरे पुत्र, ये जो कार है ये मेन नाउन हो गया। I bought what, अरे मेरे बच्चे इसका ऑब्जेक्ट कार तो हो गई। अब तक आपने ये छांटना सीखा था, देखो इसमें वर्ड जब एक नाउन था आपने ये छांटना सीखा था, छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी बातें। I bought what car, किसकी कार? अरे सर फेवरेट है सर। किसकी? अरे मेरी सर। अब एक बात बताओ बेटा, ये किसके लिए आया? सर इस नाउन के लिए। अच्छा ये किसके लिए आया? सर इसका मालिक भी यही है। मेरा काम खत्म हुआ बेटा। अरे पुत्र ये डेटरमिनर हुआ, अभी भी बताया ना जो नाउन को फिक्स करता है, एडजेक्टिव का ही हिस्सा होता है डेटरमिनर भी बेटा, ये भी एडजेक्टिव हो गया। हाँ तो एक बात बताओ पुत्र, अगर मैं इन तीनों को एक साथ देखूंगा तो ये एक साथ क्या कहलाएगा? एक साथ, अलग अलग तो बेटा आप इसको एडजेक्टिव बोल दोगे, आप इसको छुटकू डेटरमिनर बोल दोगे, एक साथ क्या बोलोगे बेटा इसको आप एक साथ क्या बोलोगे? नाउन फ्रेज, बस बेटा नाउन फ्रेज। आप इसे बुक बोल दो, गाड़ी बोल दो, कोई फर्क नहीं, नाउन तो कुछ भी लिख लो बेटा, बस। अच्छा सर जरूरी है कि डेटरमिनर, एडजेक्टिव, आर्टिकल सारी हो? सारे जरूरी नहीं बेटा, खाली एडजेक्टिव भी हो सकता है। चलो आ जाओ, कैसे देखो, अगर इसी में ये बंदा ये बोल दे I bought, मैंने खरीदी थी, I bought मैंने खरीदी थी, I bought favourite books, ठीक है बस, या खाली ये बोल दे I bought a new car, I bought a new book, चलो कार हो गया, बुक खरीद लो बस। <laughs> I bought a new book, बेटा ये क्या हुआ सर? आर्टिकल हुआ। बेटा नई थी गाड़ी तो नया क्या हुआ? एडजेक्टिव हुआ। मेन माई बाप कौन है इनका? गाड़ी है सर, मेन माई बाप गाड़ी है। तीनों को एक साथ जोड़ोगे तो बेटा क्या होगा? नाउन फ्रेज होगा। आपने बोला सर आपने तो बहुत आसान करा दिया नाउन फ्रेज को छांटना, ये तो बहुत आसान हो गया गुरुजी, अब तो किसी को कोई डाउट नहीं बेटा नाउन फ्रेज में। नाउन फ्रेज, नाउन फ्रेज। चलो अब एक क्वेश्चन और करते हैं, एक एग्जाम्पल और करते हैं बेटा, ठीक है। देखो मैंने बोला his, his black shirt, his black shirt, हाँ, was washed, washed by her. उसकी ब्लैक शर्ट उस लड़की के द्वारा धोई गई थी। ठीक है बेटा, ठीक है। मुझे इसमें पुत्र नाउन फ्रेज बता दो कौन सी है। My, uh, his black shirt was washed by her. मुझे इसमें बता दो नाउन फ्रेज कौन सी है। Your time starts now. मुझे इसमें बता दो लड्डू नाउन फ्रेज कौन सी है। सर राइटिंग बिग, सर बड़ा लिखो, ऐसे हिंदी में लिख देना। ये हमेशा एक साथ मिलेगा बेटा, बिल्कुल दीपेश, हमेशा एक साथ मिलेगा। बता लड्डू, आज सबका आसान। आपने बोला सर his black shirt, ये नाउन फ्रेज। बेटा आपको नाउन फ्रेज पहचाननी आ गई, आपने नाउन फ्रेज पहचाननी सीख ली, सिंपल सा काम। वो एक सब्जेक्ट के रूप में हो सकती है, वो एक ऑब्जेक्ट के रूप में हो सकती है, सेंटेंस के स्टार्टिंग में हो सकती है, वर्ब के बाद भी हो सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। नाउन क्या है? शर्ट। अगर मैं कहता बेटा नाउन बताओ, शर्ट। नाउन फ्रेज बताओ, his black shirt. ये फर्क है बेटा, नाउन, नाउन फ्रेज में ये फर्क। कुछ आया मजा नाउन पढ़ने में? इसलिए मैं कह रहा था फर्क नहीं पड़ता आप इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़े हो, फर्क नहीं पड़ता आप हिंदी मीडियम स्कूल से पढ़े हो, बेटा बेसिक नहीं पढ़ाया गया किसी भी स्कूल में। इंग्लिश मीडियम में वो बकवासबाजी करते रहे, खाली इंग्लिश बोलने पर फोकस करते रहे, और इंग्लिश बोलते वक्त there is no requirement to identify the noun phrase. You can speak the English language directly. There is no requirement to use any kind of grammar there. Of course, no. Just try to listen to the people, just try to read newspapers, novels, watch movies and all, and just start using the sentences just like your Hindi language. बेटा हिंदी भी तो बोलते हो पुत्र, हिंदी बोलने में काहे की व्याकरण यूज कर रहे हो? इसलिए हर बच्चा बेसिक को ध्यान से पढ़े। चलो जी, ये आया आपको नाउन फ्रेज पहचानने में मजा। बताओ भाई साहब, किसी को भी किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या बेटा? चलिए बेटा, ये था नाउन फ्रेज। सर अब क्या, अच्छा देखो मैंने एडजेक्टिव फ्रेज नहीं पढ़ाया अभी, एडवर्ब फ्रेज खिचड़ी बन जाती, खिचड़ी बन जाती, फिर हम पजल हो जाते, सिर्फ नाउन फ्रेज पहचानना चाहते। अब एक और चीज मैं आपको बताता हूं, आपको पता है जब ये टॉपिक पूरा होगा तो मैंने एक बहुत प्यारी सी चीज आपके लिए बनाई है, वो बनाई है मेरे बच्चे, नाउन सेल्फ स्टडी। एक सेल्फ स्टडी असाइनमेंट एक रेडी किया है मैंने बेसिक के लिए, बेसिक के लिए, जो बहुत ही शानदार होगा। ऐसे देखो जैसे मैं पढ़ा रहा हूं उसी बेसिक के लिए मैंने एक इसकी असाइनमेंट भी आपके लिए तैयार की है, आपके पास मिलेगी और इसको मैं पढ़ाऊंगा बिल्कुल इसके एंड में। देखो गो थ्रू करने के लिए नाउन क्या है, नेमिंग वर्ड चाहे विजिबल हो या फील ओनली हो, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं उसके लिए बेटा पीपल का, प्लेस का, एनिमल का, आइडिया का, ये, और फिर मैंने उसके कुछ एग्जाम्पल्स दिए। फिर देखो बेटा सर नाउन के यूज आपने पढ़ाए, ये भी मैं पढ़ाऊंगा, तो आप उसको इस तरीके से, ये इसको अभी अभी नहीं देखना, मैं बताऊंगा बाद में किस तरीके से, और आपका एक टेस्ट लूंगा कि छाट के बताओ, इसमें से बताओ, छाट के बताओ। जैसे इसमें आया बेटा नाउन फ्रेज, मैं कहूंगा चलो छाट के बताओ इसमें से नाउन फ्रेज क्या सी है। जैसे आपने बोला प्रांजल एंड हर्षित, दो हो गए, ये भी है, ये भी है, जुड़ गए दो नाउन, नाउन फ्रेज, ये बन गया, ये बन गया नाउन फ्रेज, ठीक है सर, ये बन गया नाउन फ्रेज। तो आप इस तरीके से कई चीजों को ऐसे सिखाऊंगा आपको। द न्यू गर्ल, देखो नाउन फ्रेज बन गया, a smart watch noun phrase बन गया, a well known museum of art noun, यहां तक देखो पूरा नाउन फ्रेज बन गया। अब देखो क्या है बेटा, म्यूजियम है, क्या है अब the well known museum of arts, ये पूरी की पूरी एक ही तो फैमिली है, एक ही तो परिवार है, नाउन फ्रेज बन गया। देखो the building near the bus stand, ये पूरा नाउन फ्रेज बन गया, ठीक है। तो वो आपको ये चीजें सिखाऊंगा, लेकिन अभी नहीं, ये अगला लेवल है, ये टॉप लेवल है, जब वो टेस्ट लूंगा मैं आपको कि नाउन फ्रेज छाटो इनमें से, अभी नहीं, अभी आहिस्ता आहिस्ता आपको मुझे ट्रेन करना है, आहिस्ता आहिस्ता ट्रेन करना है, उस बात पर अभी नहीं जाना है बेटा, ठीक है। बट ये देखो मजा आएगा वो चीजें पढ़ के, डन है। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और एग्जाम्पल इसके देखते हैं, ध्यान से सुनेगा बेटा, आगे बढ़े, डन हो गया, कॉपी हो गया। अगला एग्जाम्पल, इससे अगला एग्जाम्पल, इससे अगला एग्जाम्पल, मैंने बोला the father of, the father of, the father of Rahul is ready to go there. Rahul के पिताजी वहां जाने के लिए तैयार हैं। द फादर ऑफ राहुल, देखो बात तो पिताजी की है, पिताजी के, पिताजी के साथ कौन कौन जुड़ा है, द फादर ऑफ राहुल, राहुल के पिताजी, डब्बा बना लो, ये नाउन फ्रेज बन गई। क्यों? क्योंकि बेटा सारा का सारा मामला इससे जुड़ा है। मेन नाउन कौन है इसमें? पिताजी, मेन नाउन। बेटा नाउन फ्रेज में पक्का एक क्या होगा? मेन नाउन, और बाकी उस राजा के सारे सिपाही होंगे जो उसके साथ आके जुड़े होंगे। मैं अगर यहां से ये हटा दूं ना, सब बर्बाद। अब दा का कोई अर्थ नहीं, ऑफ राहुल का कोई अर्थ नहीं। अब कोई आपने बोला सर कहां खत्म सब कुछ, क्योंकि मेन नाउन हटा दो सब बेचारे बर्बाद हो जाएंगे। The father of Rahul is ready to go there, Rahul के पिताजी वहां जाने के तैयार, तैयार। तो आप ये नहीं बोले पिताजी जाने के लिए तैयार है, किसके पिताजी है भाई? राहुल के पिताजी वहां जाने के लिए तैयार है। तो बेटा पिताजी और उसके साथ आखिर सारी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन उसके साथ चिपक गई, ठीक है। हाँ, तो वो चीज आपने बोल दी, अच्छा सर नाउन, ठीक है, फ्रेज बन गई।
तो क्या सीखा इसको, यही इसलिए मैंने बोला, देखो my dear, इसलिए मैंने बोला नाउन और नाउन से रिलेटेड बातें चाहे उसके आगे जुड़े चाहे उसके पीछे जुड़े, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो नाउन फ्रेज कहलाएगी। नाउन, नाउन से जुड़ी बातें। अब इसी को और प्यार से आप नाउन फ्रेज लिख सकते हो my dear. इसी के नीचे एक छोटा सा नोट लिख के, क्या नोट लिखोगे आप, ऐसे नोट लिखोगे, मेन नाउन, हाँ, अब मेन नाउन से रिलेटेड बात चाहे यहाँ लिखे या मेन नाउन से रिलेटेड बात आप यहाँ लिखे, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। देख लो, इससे जुड़ी बात है, मैंने यहाँ पर आर्टिकल भी लिख दिया और बाद में भी चीजें लिख दी, चाहे मैं पहले चीजें लिखूं चाहे मैं बाद में लिखूं या मैं पहले बाद में दोनों लिखूं, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, मेन नाउन और मेन नाउन से जुड़ी एक्सप्लेनेशन, मेन नाउन और इस मेन नाउन से जुड़ी एक्सप्लेनेशन। इस मेन नाउन को आपने क्या किया, एक्सप्लेन किया, तो वो क्या हुआ इसका एडजेक्टिव। इस मेन नाउन को क्या किया, एक्सप्लेन किया, तो ये हो गया ये, बस कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मेन नाउन है, कोई भी नाउन है और उनसे जुड़ी बातें, या क्या पता आपने दो नाउनों को जोड़ दिया, ऐसा भी हो सकता है दो नाउनों को जोड़ दे, तो आप नाउन एक क्या कि इसमें एक है दो है, सर ये दोनों भाई हैं, हाँ तो वो जुड़ गए, गुच्छा बन गया ना वर्ड का, ठीक है, खत्म हो गया, फ्रेज आ गया। इसलिए बेटा नाउन चाहे पहले एक्सप्लेनेशन हो बाद में। दूसरा, इसी के नीचे लिखोगे नाउन हो, हाँ, और एक और नाउन हो, आप नाउन और नाउन को जोड़ दो, ये भी अपने आप में क्या बन गई, नाउन फ्रेज बन गई। इसी के नीचे लिखना, ऐसे सीखोगे तो मजा आ जाएगा। नाउन और नाउन, एक और नाउन जुड़ गया सर, दो नाउन जुड़ गए, कोई बात नहीं, जोड़ेगा कंजंक्शन, कोई बात नहीं, नाउन फ्रेज बन गई। इसलिए मैंने बोला, जैसे यहाँ पर मैंने आपके लिए एक एग्जांपल दिया, Kamal and Sahil, Kamal and Sahil will go there, Kamal और साहिल वहाँ जाएँगे। My dear students, noun phrase बताना, कमल और साहिल वहाँ जाएँगे। तो आपको एक सेल्फ स्टडी जो पीडीएफ में आपको दूँगा, जो नाउन का आप इसको रिवाइज करोगे इसमें से उसमें से जो सारी चीजें पढ़ाऊँगा मैं उस पीडीएफ से आप रिवाइज करोगे सेल्फ स्टडी पीडीएफ से, ठीक है। तो अपडेट करके दूँगा, इसको मत पढ़ना बेटा, ये इसको और अपडेट करूँगा मैं भी, जब लास्ट में आपको दूँगा तब उसको पढ़ना। आपका इतना बेहतरीन तरीके से नाउन रिवाइज हो जाएगा कि आपको मजा आ जाएगा, बहुत शानदार तरीके से आपका नाउन रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। करो बेटा इसको फटाक से कॉपी एक बार।
ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सर हमें आ गया नाउन फ्रेज आ गया, अब अगली चीज पढ़ाऊं बेटा। अब आती है आपकी अगली चीज नाउन क्लोज। नाउन क्लोज। अच्छा my dear students, अब आप बोलेंगे ना सर और नाउन फ्रेज अगर आप छाटना सिखा देते तो, मतलब और एग्जाम्पल दे देते, बट वो एग्जाम्पल्स अभी नहीं दूंगा, मैं आपको बाद में दूंगा, अभी नहीं दूंगा, मैं बाद में, मतलब जब पूरा टॉपिक पढ़ा लूंगा। अभी क्या हो जाएगा ना, आप बिखर जाओगे, वरना आप डिफिकल्ट लग जाएंगी वो चीजें। अभी मैं आपके लिए छोटे सेंटेंसेस तैयार कर रहा हूं नाउन में, ताकि छोटे छोटे सेंटेंसेस में से आप इन चीजों को देखो। जैसे जब पूरा नाउन कंप्लीट होगा ना, हाँ, फिर जब मैं आपको बड़े सेंटेंसेस में से चीजें छाटनी बताऊंगा, आपको समझ आएगी बेटा। होता ना, पहले दिन बच्चा एक्सरसाइज करने आया, उसी दिन उसको सारी एक्सरसाइज करा दो, क्या हालत होगी उसकी, अगले दिन पता आएगा ही नहीं, वो वो घबरा गया कि इतना कुछ करना है। उसको आहिस्ता आहिस्ता लेवल पे अपने आप को लाओ। हर एक टॉपिक का ये नजरिया है, ठीक है। नाउन पढ़ने का अलग तरीका होगा, प्रोनाउन अलग तरीका होगा, टेंस अलग तरीका होगा बेटा, हर चीज की अलग चीजें हैं, डन है। अब नाउन मैंने क्लोज लिख दिया, अब आप बोलोगे गुरुजी मेरे को तो क्लोज ही नहीं पता क्या होती है, मेरे को क्या पता क्लोज क्या होती है, ठीक है। पहले जैसे आपने फ्रेज बताया क्या होती है, पहले क्लोज बताओ क्या होती है, फिर बताओ नाउन क्लोज क्या होती है। बिल्कुल ये उसी का साथी है, ठीक है, बिल्कुल ये उसी का साथी है my dear, ध्यान से देखिएगा क्या होती है, ठीक है ना। देखो ध्यान से सुनना भाई, नाउन फ्रेज में तो कोई दिक्कत नहीं। और बताएं बेटा मेन हेडिंग क्या है हमारी, मेन हेडिंग है ये नाउन आइडेंटिफिकेशन। सेंटेंस में से नाउन कैसे पहचाने, नाउन एक शब्द है उसको पहचान लो, नाउन एक फ्रेज है उसको पहचान लो, नाउन एक क्लोज है उसको पहचान लो, बस नाउन को पहचानने का काम खत्म हो जाएगा। तो लास्ट काम है जो आपको पहचानना है कि नाउन क्लोज क्या होती है। मैं तो पहली बार सुन रहा हूं सर क्लोज, ठीक है। देखो बेटा अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं क्लोज क्या है। इसी के नीचे लिखो क्लोज। क्लोज पता है क्या होती है बेटा, एरो लगाओ। क्लोज अपने आप में एक स्टेटमेंट होती है। क्लोज अपने आप में क्या होती है, एक बात, जिसको हिंदी भाषा में, आम भाषा में आप क्या बोल दोगे, एक बात होती है सर क्लोज, एक स्टेटमेंट होती है। जिस स्टेटमेंट के पास, ध्यान से सुनिएगा बेटा, जिस स्टेटमेंट के पास अपना एक सब्जेक्ट होता है, हाँ, और अपनी एक वर्ब होती है, हाँ, और आगे बात हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, इसी को हम बेटा जी कहते हैं क्लोज। इसी को हम कहते हैं क्लोज। तो उस क्लॉज है, अपना एक सेंटेंस है, उस सेंटेंस के पास अपना एक सब्जेक्ट है, अपनी एक वर्ब है और आगे की एक्सप्लेनेशन, बस। आप बोलोगे सर ये तो सेंटेंस होता है, आपने नहीं बोला सर, तुरंत माइंड में आया होगा ना तुम्हारे, आ, आ जाओ सर ये तो सेंटेंस होता है ना, आप इसको क्लोज बोल रहे हो, नया नाम दे रहे हो, अब इसको याद करूं मैं, अब नया नाम दे रहे हो, ये तो अपना सेंटेंस हो गया। मैंने बोला बिल्कुल जी, मतलब एक सेंटेंस को ही आप क्लोज कहते हैं।
आप बोलोगे फिर क्लोज और सेंटेंस में कोई फर्क नहीं, तो दो नाम क्यों है गुरुजी? <laughs> दो नाम क्यों है बेटा? मैं बताता हूं आपको, ध्यान से सुनिएगा, कॉपी नहीं करना है, पहले सुनना है इस बात को। देखो मैं अगर ये बात बोलूं, मैं अगर ये बात बोलूं Ram is my friend, Ram मेरा दोस्त है, कॉपी नहीं करना भाई, हाँ सुनना, राम इज माई फ्रेंड, हाँ कोमा एंड, हाँ he is ready to go there, और वो वहां जाने के लिए तैयार। कितने सेंटेंस? एक। कितनी बातें हैं? दो। बस। अब तुमने हिंदी में क्या बोला? कितनी बातें हैं? आप बोलोगे सर एक बात ये है, ये हुआ कंजंक्शन, और दूसरी बात ये। कितनी बातें? दो बातें। कितनी बातें? दो बातें। बस दो बातें बेटा। कौन जोड़ रहा है? कंजंक्शन। सेंटेंस कितना? एक। तो इसी बात को हम क्लोज कहेंगे, एक क्लॉज दूसरी क्लॉज, एक क्लॉज दूसरी क्लॉज, या कहो एक स्टेटमेंट दूसरी स्टेटमेंट, दोनों स्टेटमेंट को कंजंक्शन एंड जोड़ रहा है, पूरा मिलके क्या हुआ? सेंटेंस। अभी के लिए आओ मेरे शेर, अब आएगी जरा बातचीत। तो अपने आप में एक क्लॉज होती है एक स्टेटमेंट जिसके पास अपना एक सब्जेक्ट और एक वर्ब और आगे की एक्सप्लेनेशन होती है, ठीक है, हाँ, और उसी को हम क्लॉज कहते हैं। तो हमने क्या देखो, पहला, पहला सेंटेंस, पहला एग्जांपल देखना, मैंने बोल दिया he is, he is my best friend, वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है। अब मुझे बताओ, आप इसको देखोगे डियर तो ये अपने आप में आप बोलोगे सर सब्जेक्ट है, वर्ब है, पूरी स्टेटमेंट हो गई, हाँ तो सर ये अपने आप में क्लोज हो गई। कितने सेंटेंस है ये? सर अपने आप में ये एक सेंटेंस भी हो गया, वेरी गुड। तो ये सेंटेंस कितनी क्लोज का है? एक क्लोज का है। तो ये सेंटेंस कितनी क्लोज का है? एक क्लोज का है, वेरी गुड। इसका मतलब क्लोज भी पार्ट ऑफ सेंटेंस होता है। इनके पिताजी सेंटेंस ही है, इनके पिताजी हमेशा सेंटेंस ही रहेंगे, ठीक है। तो ये एक सेंटेंस है जो कितनी क्लोज का है? एक क्लोज का है, ठीक है। अब देखो मजेदार चीज, आपने बोला यस सर। अब मैंने आपके लिए दूसरी बात लिखी, मैंने बोला I invited him, मैंने उसे इनवाइट किया था, I invited him, मैंने उसे इनवाइट किया था गुरुजी, हाँ, but he did not come, परंतु वो आया नहीं सर, परंतु वो आया नहीं। कितने सेंटेंस है? एक। कितनी बातें हैं? दो। इसका मतलब दो क्लोज है। आप बोलोगे सर एक ये क्लोज हुई, आप इसको क्लोज बोल दोगे, एक ये क्लोज हुई, हाँ, आप इसको क्लोज बोल दोगे। और ये क्या है बेटा? कंजंक्शन। लेकिन इसका मतलब जो ये कंजंक्शन होगा सर, हाँ, ये कौन सी क्लोज का हिस्सा मानो? ये मैं पहले वाली क्लोज का हिस्सा मानूं या ये मैं दूसरे वाली क्लोज का हिस्सा मानूं? कौन सी का हिस्सा? बेटा देखो, ये इसके साथ नहीं जुड़ा, ये इसके साथ जुड़ा है। इसीलिए मैं अब चाहूं तो मैं इस पे पूरा बॉक्स बना दूंगा, पूरा बॉक्स बना दूंगा और मैं कहूंगा एक क्लॉज ये। इसका मतलब ये हुआ बेटा, मैं इस कंजंक्शन को भी इसी क्लॉज का हिस्सा मानूंगा, इसका नहीं। ये किसके साथ आया है? इनके साथ जुड़ के आया है। तो ये जो कंजंक्शन होगा वो बेटा इस क्लॉज का हिस्सा माना जाएगा। तो बॉक्स ऐसे बना। एक बात, दूसरी बात, तो कंजंक्शन क्या बेचारा इधर उधर घूमे, वो उस क्लॉज का हिस्सा माना जाएगा बेटा जिसके साथ वो जुड़ा है। वो इस क्लॉज के साथ जुड़ा है, तो इस क्लॉज को आप यहीं से बोलो, ये अपने आप में एक क्लॉज है। ये ध्यान रखो, कितनी चीज है, कितना आसान काम, कोई बड़ी बात तो नहीं है बेटा। कंप्लीट आप इसे बोलोगे गुरुजी ये एक सेंटेंस है। कंप्लीट आप बोलोगे इसे ये एक सेंटेंस है, सिंपल। ठीक है, अभी मैं सिर्फ क्लोज छाटना सिखा रहा हूं बेटा आपको, सिर्फ क्लोज। दूसरी बात, अब इतनी आ गई तो इसको थोड़ा सा आगे सीख लो। जो क्लोज बेटा कंजंक्शन के साथ जुड़ी होगी वो तो होगी एक्स्ट्रा बात। जो क्लोज बिना कंजंक्शन रहेगी, क्या कहा मैंने, जो क्लोज बिना कंजंक्शन रहेगी उसको हम बोलेंगे उस सेंटेंस का मेन मालिक, यानी कि मेन क्लोज। इसको प्रिंसिपल क्लॉज भी कहते हैं बेटा, बट अभी नहीं बताऊंगा, थोड़ी देर में। इसको एक और नाम दे दिया जाता है प्रिंसिपल क्लॉज। मतलब जो मेन हकदार होगा, जो मेन मालिक होगा वो ये होगा, इसको बोलते हैं बेटा मेन क्लॉज। समझ आई? दूसरा इसका एक और नाम है, इसका एक और नाम क्या? ये सिर्फ अपने बलबूते पर जिएगी, ये सिर्फ अपने बलबूते पर जीती है। ये इसमें आके जुड़ा है, ये इसके पास नहीं गई है बेटा, ये इसमें आके जुड़ा है सेंटेंस में, इसमें ये नहीं जुड़ा, इसमें ये जुड़ा है। तो जो कंजंक्शन के साथ बात होगी बेटा ये इसमें जुड़ेगी, तो मेन क्लॉज ये है, मेन क्लॉज ये है। और इसीलिए कहते हैं बेटा मेन अगर हकदार मैं हूं, हाँ, तो ये मुझ पर डिपेंड है, मैं इस पर डिपेंड नहीं हूं। बात बड़ी इंटरेस्टिंग है बेटा, ये इस पर डिपेंड है, क्यों? क्योंकि ये आके जुड़ा है, वो तो मेन था। अब एक बात बताओ बेटा, ये मेन है हमारा हाउस, सपोज करो, ठीक है, अब इसमें, अब इस मेन में ये आके जुड़ रहा है, तो बेटा ये फालतू हुआ, ये नहीं, ये मेन है, इसीलिए इसको बोलते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज।
इसका एक और नाम है बेटा इंडिपेंडेंट क्लॉज। इंडिपेंडेंट है वो, तो इसका नाम एक और रख दिया गया बेटा, मेन क्लॉज को ही हम इंडिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं। तू भाड़ में जा, जो हूं मैं हूं, वो होती है इंडिपेंडेंट क्लॉज, मतलब तू मुझ में आके जुड़ा है, मैं तेरे में नहीं। ये फर्क है बेटा दोनों। तो क्या सीखा बंधु? ठीक है, प्रिंसिपल क्लॉज अभी तो नाम भले ही अवॉइड करो बेटा, ज्यादा ज्यादा नाम मैं आपको नहीं देना चाहता वरना आप पागल हो जाओगे, ज्यादा नाम नहीं देना चाहता, मैं सिंपल बोल रहा हूं। इसको क्या बोलते हैं बेटा? मेन क्लॉज। इसको क्या बोलते हैं? इंडिपेंडेंट क्लॉज। अगर ये इंडिपेंडेंट क्लॉज है तो ये क्या हुई? डिपेंडेंट क्लॉज। लेकिन अभी मत लिखो नाम, अभी मत लिखो, अभी सिर्फ बस इतना, क्योंकि बेटा बहुत सारे नाम याद कर लोगे खोपड़ी फट जाएगी सब। आहिस्ता आहिस्ता सब सीखना, सब सीखना, बस अभी इतना दिमाग में। फिर दोबारा समझाओ एक बार, हम्म, दोबारा समझाओ, इकट्ठा करें चीजों को, ध्यान से सुनो। जब हम क्लॉज की बात करते हैं तो क्लॉज एक बात होती है बेटा, एक बात, एक बात मतलब एक स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट है, हाँ, तो वो तो सेंटेंस हो गया बिल्कुल बेटा। तो एक सेंटेंस एक क्लॉज का भी हो सकता है। दूसरा, बातें जुड़कर भी तो सेंटेंस बन सकता है। बातों को जोड़ने के लिए पक्का क्या दिखेगा? कंजंक्शन दिखेगा। दो बातें जोड़ ली तो वो कंजंक्शन किसका हिस्सा? वो उसका हिस्सा माना जाएगा जो उसमें आके जुड़ी है ये। और जो बिना कंजंक्शन है वो मेन क्लॉज। अब एक सेंटेंस और देखो बेटा, अपने आप आपको चीजें समझ में आ जाएंगी, ध्यान से सुनो। तीसरी बात, मैंने बोला he was, he was watching the TV, वो टीवी देख रहा था, he was watching the TV. हाँ, व्हेन, व्हेन she came, जब वो लड़की आई थी, ये केम है बेटा, सी ए एम ई, वो टीवी देख रहा था जब वो लड़की आई थी। मुझे बताओ पुत्र, इसमें कितनी बातें हैं? कितनी बातें हैं अब इसमें बताओ? दो बातें बेटा। कंजंक्शन कहां है? दो बातें हैं, तो बिना कंजंक्शन कैसे आ जाएगा भाई? कंजंक्शन कौन है बेटा? व्हेन. अच्छा, ये कंजंक्शन किसके साथ जुड़ा है? सर अगली वाली बात के साथ। तो बेटा ये वाली बात क्या हुई? सर एक्स्ट्रा है, ये क्लॉज बनेगी और इस क्लॉज को किसका हिस्सा मानेंगे? इस कंजंक्शन को इसका हिस्सा मानेंगे। तो सर इसका मतलब he was watching the TV, ये मेन क्लॉज हुई, एक क्लॉज ये, एक क्लॉज ये। और अभी तो भाड़ में गया, ये भी मत पहचानो मेन कौन सी है कौन सी है, नहीं, बस आप ऐसे पहचानना सीख लो, एक क्लॉज दो क्लॉज मिलकर सेंटेंस एक हुआ, एक सेंटेंस बन गया, एक सेंटेंस बस। तो आपको सेंटेंस और क्लॉज का अंतर दिखाई दिया। अच्छा सर, मतलब क्लॉज भी कहीं ना कहीं उसी का हिस्सा है। बताइए बेटा, ये आसान हुआ, ठीक है, ये आसान हुआ, बहुत आसान काम बन गया। ये वाली चीज ये बेटा होता क्या है ना, देखो स्मार्ट गेम तो जान लेंगे बेटा, जो नए बच्चे यहां से जुड़ रहे हैं ना इस बैच को खरीद के, वो उनके लिए मैं स्पेशली बोल रहा हूं, क्योंकि कई बच्चे जो स्मार्ट हैं, स्मार्ट है तो ठीक है, ये वाले ध्यान रखना बेटा हर चीज को, क्या कि मेरे लिए बेटे हर एक बच्चा से एक समान, मुझे एकदम बेस से पढ़ाना है, ठीक है, एकदम बेस से पढ़ाना है। तो ये फ्री बैच तो है नहीं, पेड बैच है, जिसने नहीं खरीदा वो खरीद के रखिएगा बेटा, फ्री नहीं है ये। सिर्फ मैंने कहा ना बच्चों को कि नाउन से जो बच्चा जुड़ता है, सीखने स्टार्ट करता है, ठीक है, वो वहां से अपना जुड़े बैच को। कोई भी आपके दोस्त को भी ज्वाइन करना हो नाउन से ज्वाइन कर सकता है, ठीक है छोटको। चलो देखो वापसी आते हैं टॉपिक पे बेटा। तो ये क्लोज बना, ये क्लोज बना, दोनों जुड़ी, एक सेंटेंस बना। अब छाटना आ गया, मतलब क्लोज छाटना आ गया आपको। तो फिर अब नाउन क्लोज कैसे छाटे सर, नाउन क्लोज कैसे छाटे? क्लोज पता चल गया, क्लोज क्या एक बात है, एक स्टेटमेंट है जिसमें सब्जेक्ट वर्ब और आगे की बातें होती है, ठीक है। अब फ्रेज के पास थोड़ी ना कोई सब्जेक्ट वर्ब है, वो तो बेचारी ऐसी घूम रही है, ठीक है। फिर आपने क्या देखा, अच्छा सर क्लोज, एक क्लोज का एक सेंटेंस हो सकता है, दो का हो सकता है, तीन का भी हो सकता है बेटा। फिलहाल आपको तीन तक जाने की जरूरत नहीं, तीन सेंटेंस का, तीन जो है आप ये कहोगे ना, तीन बातों का भी एक सेंटेंस हो सकता है, तीन क्लोज का भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, अभी आपके लिए दो काफी है। सर अब हमें नाउन क्लोज छाटना बताइए बेटा। अब मेरी हेडिंग क्या डलेगी, how to identify, ठीक है, बस इतना, नाउन क्लोज। इसका मतलब सर क्लोज के भी कई सारे टाइप्स होते हैं, बिल्कुल बेटा। तो अब आप इसी के नीचे लिखोगे, इसी के नीचे लिखोगे क्लॉज, हाँ, एरो मैनी टाइप्स। अच्छा इसके भी कई टाइप्स होते हैं, तो फिर बेटा टॉपिक के हिसाब से पढ़ते चलेंगे। जैसे अभी देखो कहीं तो अभी बता दिए मैंने main clause, independent clause, coordinate clause, subordinate clause, relative clause, adjective clause, adverb clause, noun clause, बहुत सारे नाम है भाई। अब आपने क्या बोला, क्लॉज के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे फ्रेज के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। उन टाइप्स में से, हाँ, नाउन क्लॉज, उन टाइप्स में से नाउन क्लॉज, हाँ, एक टाइप है noun clause, one of these types या वन ऑफ द टाइप्स, उन टाइप्स में से ये एक है, वन ऑफ द टाइप्स, उन टाइप्स में से एक टाइप है नाउन क्लॉज। तो अब नाउन में सिर्फ हमें नाउन क्लॉज पढ़ना है, बाकी गई भाड़ में। तो मुझे तो बस यहां से आपको क्लोज छाटना सिखाना था, क्लोज छाटना सीख लिया, उनके नाम नहीं बता रहा बेटा मैं अभी, क्लोज छाटना सीख लिया, हाँ, ये क्लोज है, ये क्लोज है, ये क्लोज है, ये क्लोज है, ये क्लोज है। अब हमें सीखना नाउन क्लोज कैसे पहचानेंगे सर। तो clause many types, noun clause one of the clause, आपने इसी को स्टार करके इसके नीचे लिख लिया बेटा, लिख लिया जी, हाँ। अब मैं हेडिंग डालूंगा पुत्र, how to identify noun clause, जो कि मैं अगली स्क्रीन पे डाल रहा हूं।
How to identify, आप उसी के नीचे लिखोगे बेटा noun clause. Sir noun clause को कैसे पहचाने, कैसी दिखती है ये? सर जैसे आपने नाउन फ्रेज को बताया वैसे ही अगर बता दो तो हम लड्डू बांट दें। <laughs> देखो डियर कैसे बांटे। नाउन क्लोज को पहचानने का एक बेहद ही आसान तरीका हुआ मेरे पुत्र। आप क्या करिए, हंड्रेड परसेंट आपको नाउन क्लोज पता है कैसी दिखाई देगी, ठीक है। नाउन ऐसा करते हैं, नाउन क्लोज पता है कैसी दिखाई देगी, हंड्रेड परसेंट उसमें एक कंजंक्शन होगा। क्या दिखाई देगा बेटा? एक कंजंक्शन होगा। अच्छा, प्लस उसमें आपको क्या दिखाई देगा? एक सब्जेक्ट होगा। अच्छा सर, अच्छा सर, ठीक है ठीक है। प्लस अपने आप में क्या होगा? वर्ब होगा, क्योंकि अगर सब्जेक्ट और वर्ब ही नहीं आया तो भाड़ में क्या, वो क्लोज कैसे बनेगी? और कंजंक्शन उसी क्लोज का हिस्सा होगा, पक्का पक्का कंजंक्शन होगा, सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, और आगे कोई भी एक्सप्लेनेशन हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा बेटा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। आपने इसको बना देना है डब्बा और ये बनेगी बेटा नाउन क्लोज। अच्छा सर, अच्छा सर, ये बनेगी नाउन क्लोज। हाँ, इसका मतलब ये नाउन क्लोज है। <laughs> इसका मतलब क्या ये नाउन क्लोज है? हाँ, रुक जा, ठहर जा, थम जा, सुन तो सही। इसका ये बनेगी नाउन क्लोज। हाँ, अगर, हाँ, अगर वो चीज हु का, हुम का या व्हाट का रिप्लाई होगी तो, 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 अदरवाइज नहीं, अदरवाइज नहीं। व्हाट का, हुम का या हु का रिप्लाई ही नाउन कहलाता है बेटा। नाउन फ्रेज भी पक्का व्हाट का, हु का या हुम का रिप्लाई होगी बेटा। यही बात जाकर यहां कह देना बेटा पक्का। How to identify a noun phrase, मैंने कहा ना ये सब जुड़कर क्या बन जाएंगे? नाउन फ्रेज। और पक्का मेरे पुत्र एरो लगाइए, पक्का ये व्हाट का, हुम का या हु का रिप्लाई। भाई उसके बगैर नाउन कहां से ले आओगे तुम? क्यों? अरे पता चला वो तो वेयर का रिप्लाई हो गया। एक्शन कहां हुआ? एडवर्ब हो जाएगा। एक्शन कब हुआ? एडवर्ब। एक्शन काहे हुआ? एडवर्ब। अरे कहां हुआ? एडवर्ब। क्योंकि बेटा व्हाट क्या, क्या खरीदा तूने, कौन आया था, किसने मदद की थी, तो नाम नहीं पूछोगे तो क्या? अब हमारा मत्था खराब हो गया, हम किसी को भी मुंह उठा के बोल देंगे नाउन क्लोज होगी सर, नाउन क्लोज होगी, इससे जुड़ी हुई है। गलत है बेटा, ठीक है, गलत है। इसको ऊपर उठाता है, ये यहां परेशान कर लेगा, इसको सबसे ऊपर डाल देता है।
अब आपको ये परेशान नहीं करेगा मुझे। हाँ, ये लास्ट स्लाइड समझ आया? ये चीज यहां सीखने की है बेटा। अब हमें पता है, हाँ गुरुजी अब खोपड़ी में बैठ। अब देखो, क्या तुम बेटा ये कह सकते हो he was watching the TV, वो टीवी देख रहा था, व्हाट? नहीं सर। हुम, हुम, क्या ये हुम का रिप्लाई है क्लोज? नहीं सर। क्या व्हाट का रिप्लाई है? नहीं सर। अरे हु का होगा? नहीं सर। तो ये नाउन क्लोज नहीं है, तो क्या है? एडवर्ब क्लोज। कैसे? He was watching the TV, वो टीवी देख रहा था। कब देख रहा था भाई टीवी? अरे सर जब वो लड़की आई थी। टाइम बता रहा है छोटे, अगर एक्शन का टाइम बता रहा है तो एडवर्ब क्लोज है, समझे? तो बहुत सारे टाइप्स हैं, हमें वहां नहीं जाना, बस अभी हमने सिर्फ बच्चों की तरह चुपचाप एक छोटा सा अपना मकान बनाना है नाउन का, और नाउन से रिलेटेड बातें भी पढ़नी, पूरी अंग्रेजी नहीं उठानी हमने। तो नाउन क्लोज पक्का इसका रिप्लाई। सर एग्जाम्पल दे तो, तो मजा आ जाए। देखो बेटा एग्जाम्पल सुनिएगा पक्का भाई, ठीक है। अब एग्जाम्पल सुनिएगा, जरा बात को बड़े ध्यान से रखिएगा, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने बोला बेटा, देखो मैंने बोला ही बॉट, देखना एक तगड़े लॉजिक के साथ एग्जाम्पल दूंगा मैं। ही बॉट बुक्स, उसने किताबें खरीदी थी। आपने बोला नाउन है सर, देखो सिर्फ एक शब्द नाउन है, ही बॉट बुक्स, उसने किताबें खरीदी थी, सिंपल एक नाउन, ठीक है, कोई चक्कर नहीं। आ जाओ अगला एग्जाम्पल। मैंने बोला बेटा they know cricket, अरे वो क्रिकेट जानते हैं भाई, they know cricket, way cricket को जानते हैं, क्रिकेट जानते हैं मतलब जानते खेलना मिलना, they know how to play cricket, they know cricket यार, they know cricket, way cricket को जानते हैं। They know Rahul, वो राहुल को जानते हैं। अब क्रिकेट हो, they know Rahul, Rahul हो, अरे मेरे बच्चे ये अपने आप में क्या हुआ, नाउन हुआ। क्यों? क्योंकि व्हाट का रिप्लाई है, they know what cricket, तो नाउन हुआ। They know हुम राहुल, तो नाउन हुआ। जानते किसको जानते हैं? क्रिकेट को। They know what cricket, they know whom Rahul, noun. अब देखो बेटा मैंने क्या बोला, they know, हाँ देखना, they know my favourite movie, अरे उनको मेरी फेवरेट मूवी पता है, I know your favourite movie, मेरे को तेरी फेवरेट मूवी पता है, मैं करूंगा आंसर। बोलते ना you know his favourite movie, तुम जानते हो इसकी, हाँ हाँ सर जानता हूं मैं, I know या they know, they know my favourite movie, उनको मेरी फेवरेट मूवी पता है। अब बताओ, आप बोलोगे गुरुजी देखो they know cricket एक शब्द नाउन था, they know my favourite movie ये नाउन हुआ सर, हाँ, लेकिन गुरुजी उसके साथ मिर्च मसाला जुड़ी गई हो। तो बेटा आप इस सारी चीज को जोड़ के अब आपने नाउन की जगह एक शब्द भी आ सकता था यहां, उस शब्द की जगह बाकी चीजें लिख दी, तो बेटा ये नाउन फ्रेज बन गई। मैं आपको सिखा रहा हूं आहिस्ता आहिस्ता कैसे बढ़ा है। आपने बोला ओके सर। अब देखो बेटा मैंने क्या किया, they know, अब देखना मैं क्या करने वाला हूं, they know हाँ दैट हाँ he is a thief. ओ गुरुजी या ये कर दूं, they know, they know that he plays hockey. उनको पता है कि वो हॉकी खेलता है, उनको पता है कि वो हॉकी खेलता है। They know that he plays hockey. अब बता मेरे छोटे, अब पुत्र जी आप एक कहानी ये देखोगे इसमें, they know उनको मालूम है क्या, sir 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 एक बात बताइए सर, ये क्या हुआ? कंजंक्शन हुआ, ये कंजंक्शन हुआ। और गुरुजी आपने हमारी खोपड़ी में एक बात डाल दी, जब कंजंक्शन आएगा तो उसके बाद जो जुड़ी हुई है, हाँ बेटा वो क्या हुई, क्या हुई? क्लोज हुई। ये क्या बनी? क्लोज बनी। और ये कंजंक्शन इसका हिस्सा या इसका हिस्सा? इसका हिस्सा। बेटा ये क्लोज किसका हिस्सा बन गई? इसका हिस्सा, ये अलग है। अब देखो they know, हाँ what, they know what that he plays hockey. उनको पता है, क्या पता है कि वो हॉकी खेलता है। उनको पता है, क्या पता है? मेरा फेवरेट मूवी। उनको पता है क्या? क्रिकेट। उनको पता है, किसको जानते हैं? राहुल को। वो जानते हैं किसको? क्रिकेट। वो जानते हैं मेरे फेवरेट मूवी। वो जानते हैं क्या? कि वो हॉकी खेलता है। ये किसका रिप्लाई है? व्हाट का रिप्लाई। अरे दिखाई दे रहा है नीचे, अरे छोरे, हे प्रभु। देखो बेटा, अगर ये व्हाट का रिप्लाई आया मेरे दोस्त, तो ये क्या बन गया? नाउन क्लोज। अरे मेरे बच्चे को नाउन क्लोज पहचानना आई गयो भैया, समझ आया? तो बेटा he plays hockey noun clause है, बट that भी उसके साथ जुड़ा है। ए बेटी सुमन, दैट भी उसके साथ जुड़ा है, ठीक है। तो उसके लिए आप बोलोगे they know that he plays hockey, वो जानते हैं कि वो हॉकी खेलता है। ये डिफरेंस है बेटा। हम्म, अब बताओ मजा आया कि नहीं आया भाई? बताओ मजा आया कि नहीं आया? वरना फिर क्या पढ़ाने का फायदा गुरुजी। मजा आया बेटा। वोकैब की क्लास डेली ही होगी, आज भी होगी, दिन दहाड़े होगी, उसी जोश के साथ होगी, उसी आक्रमण के साथ होगी, ठीक है। और हमारे इस प्यारे से चैनल पर होगी, ENGLISH BY JAIDEEP SINGH पे, ठीक है।
हमारा पता नहीं वाईफाई दो तीन दिन से ऐसे तैसे करा रहा, चलता ही नहीं। अबे चल जा, बेइज्जती कराएगा बच्चों के सामने। बच्चे बोलोगे गुरुजी बताओ इतना कमाल है, वाईफाई ठीक नहीं है। <laughs> है ऐसा तो नहीं बोलोगे, तो मजाक तो नहीं उड़ाओगे हमारा है? अरे मजाक उड़ाओगे। <laughs> चलो बेटा तब तक ये खुल रहा है तो बताओ यहां तक किसी बच्चे का भी कोई डाउट है बेटा? इसमें किसी भी बच्चे का यहां तक कोई डाउट है? पक्का समझ आ गया? मां कसम। <coughs> आसान। चलो एक और एग्जाम्पल हो जाए भैया, एक एग्जाम्पल से देखो मजा नहीं आएगा भैया, और एग्जाम्पल होने चाहिए वरना मजा बिल्कुल नहीं बेटा। देखो ध्यान से सुनना, डन है? खुल गया क्या? अभी भी नहीं खुला, बेइज्जती भी बेइज्जती। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, जब खुलेगा तो बेटा आप ENGLISH BY JAIDEEP SINGH search करना, यूट्यूब चैनल इंग्लिश का वो आएगा। अब खुलेगा तो दिखाऊंगा अपने बच्चों को। देखो they know that he plays hockey, ये देखा। अब एक एग्जाम्पल ये है मेरे बच्चे, अगर मैं ये कहूं, आपसे भी छटवाऊंगा मैं अभी, अगर मैंने ये बोल दिया ही बॉट, उसने खरीदा था, देखो अभी भी बोला था मैंने ही बॉट बुक्स, उसने किताबें खरीदी थी, तो आपने बोला बुक नाउन है। बेटा एक एक जान पूछ के लिखवा रहा हूं मैं ताकि आप ग्रोथ देखो। अगर मैं बोलूं ही बॉट, हाँ he bought, uh, he bought some new books, उसने कुछ नई किताबें खरीदी थी, उसने कुछ नई किताबें खरीदी थी, तो इसमें एक नाउन है बेटा। इसमें बताओ नाउन क्लॉज है नाउन फ्रेज है? सर फ्रेज है, क्लॉज तो बनी नहीं ना, कंजंक्शन नहीं आया, आगे बातें नहीं आई गुरुजी। अच्छा अब मेरे पुत्र मैंने एक एग्जाम्पल ये लिखा। अब मेरे भाइयों बहनों माताएं जरा ध्यान दें, अगर मैं ये कह दूं मेरे दोस्त कि ही बॉट, ही बॉट, ध्यान से सुनना, what he bought what I like, उसने खरीदा था जो मुझे पसंद है, he bought what I like. अब बताओ, he bought what I like, उसने खरीदा था जो मुझे पसंद है। अब बताओ, देखो खरीदा था, व्हाट क्या हुआ बेटा? कंजंक्शन। किसके साथ जुड़ा? इसके साथ। डब्बे पे लो, अरे व्हाट तो व्हाट का रिप्लाई ही आ रहा है खुद अपने आप में ही। बॉट what, क्या खरीदा? ये खरीदा, तो ये अपने आप में क्या बन गई बेटा? Noun. He bought what I like, उसने खरीदा था जो मैं पसंद करता। तो ये चीज है आपको आया मजा? कर लो बेटा कॉपी, अब करिए यहां तक कॉपी।
किसी का कोई भी डाउट है बेटा तो वो प्लीज साथ साथ बताना, अच्छे से चीजों को सीखते हुए चलना, जरा सी भी कमी ना रह जाए, ना मेरे सिखाने में ना मेरे बच्चे आपके सीखने में। ठीक है, डन। और एग्जाम्पल लिख दूं अब इसके, चलिए अब मैं कुछ एग्जाम्पल लिख रहा हूं, आप बताना उसमें से छांट के नाउन क्लोज कौन सी कौन सी, नाउन क्लोज कौन सी कौन सी। देखो, I know, I know how it happened. Noun clause देखना, वो व्हाट का रिप्लाई होगी, हाँ वो व्हाट का रिप्लाई होगी बेटा। I know that the story is true, ठीक है। I understand why, I understand why it was necessary. बेटा मैं समझता हूं कि वो क्यों नेसेसरी था, ठीक है। You can do what you what you want to do. तुम कर सकते हो जो तुम करना चाहते हो, तुम कर सकते हो जो तुम करना चाहते हो, ये बोल सकते हो, ठीक है। ये है भैया। <clears throat> अब आएगा जी मजा। इनमें से आपको बताना है। देखो टाइपिंग भी चालू होगी बच्चे की, बता भी रहा है फटाफट, लेकिन हर एक में नाउन क्लोज नहीं हो सकती बेटा। अच्छा एक बात बताओ, इसमें नाउन क्लोज थी, कहां गया भाई ये? I invited him but he did not come, नहीं सर <laughs> इसमें कोई नाउन क्लोज नहीं है, इसमें कोई नाउन क्लोज नहीं है, इसमें ही is my best कोई नाउन क्लोज नहीं है। हाँ my best friend noun phrase है, my best friend noun phrase है, नाउन क्लोज इसमें कुछ नहीं है। तो याद रखना बेटा, हर एक में नहीं होते, मैं जान पूछ के वो एग्जाम्पल लिख रहा हूं जिनमें नाउन क्लोज है <laughs> वरना तो बिल्कुल भी नाउन क्लोज हर जगह नहीं मिलेगी बेटा, ठीक है। अब देखो आपने इन चारों में से नाउन क्लोज देखी, सर देखो ये कंजंक्शन है हाउ, ये कंजंक्शन है दैट, ये कंजंक्शन है वाई, ये कंजंक्शन है व्हाट, ये इसके साथ जुड़ा है, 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 सबको डब्बे पे ले लो। और ये व्हाट के रिप्लाई हैं, रिप्लाई आ रहे हैं बेटा ये, ठीक है। अरे ऐसे लिख लो क्या, ऐसे तो खिचड़ी सी बन रही है, खिचड़ी सी बन रही है, है कि नहीं? ये ऐसे लिख लेते हैं, ये ऐसे लिख लेते हैं बेटा, ये ऐसे लिख लेते हैं, ये ऐसे लिख लेते हैं, है ना। चलो फटाफट से डिजाइन बनाइए <laughs> और इन चीजों का आनंद उठाइए। ला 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 ला। बताओ मेरे दोस्त, आया समझ? ठीक है पाजी, बताओ जी, पक्का आया ना सबको समझ? बेटा ये बहुत जरूरी है, देखो मेहनत लगती है, इस बात को याद रखिएगा। मैं हमेशा इसलिए मेरी फेवरेट लाइन है वो याद हो आपको, यूँ ही नहीं मिलते तमन्नाओं के शहर, चलना भी पड़ता है मंजिल पाने के लिए। जी जान मैं लगानी पड़ती है मंजिल पाने के लिए, मेहनत करनी पड़ती है भाई साहब, बहुत तगड़े लेवल पे लगातार मेहनत करनी पड़ती है। मैं ये कहूँ मेहनत से बात नहीं बेटा, लगातार मेहनत करनी पड़ती है। यूट्यूब पर फ्री चलेगी क्या क्लास? बेटा यूट्यूब पे नाउन की डेमो चला रखी है नए बच्चों के लिए, नाउन टॉपिक की, ताकि जो स्टूडेंट पढ़े, होता है ना कई बच्चों को पढ़ के देखना होता है, पढ़े उसको क्लास अच्छी लगे वो एडमिशन लेगा। जैसे आप लोग, आप लोगों ने जब एडमिशन लिया छुटको, आपके दोस्त ने बताया जयदीप सर अच्छा पढ़ाते हैं, आपने पढ़ के देखा, आपको अच्छा अच्छा लगा, अब मेहनत कर रहे हैं दोनों भाई। वोकैब के लिए बेटा वो दोनों बुक सफिशिएंट है, जो वोकैब मैं आपके आपके बैच में कराऊँगा उससे बाहर एक भी शब्द आपको एग्जाम में नहीं दिखेगा, ठीक है। सारा आपको उनके नोट से बाहर कुछ नहीं होगा बेटा, इनसे बाहर इम्पॉसिबल, ठीक है, इम्पॉसिबल है। जब भी ऐसा मन करे, इसलिए मैंने आपके लिए लिखवाया था बेटा एक बात आपको याद हो, मैं बार बार आपको कहता भी रहता हूं कि सिंपल आप जब देखोगे तो मैंने आपके जो सिलेबस है उसमें इस बार क्या करवाया था, वो कहाँ गया भाई, हमारे ही वाला था ये तो नहीं, एक नया आया था ना अभी सिलेबस मैंने बनवा दिया था आपके लिए, अच्छा वो यहां होगा, वो देखना भाई। जब जब पढ़ने का मन ना करे बेटा, तो आपके लिए मैंने पढ़ने का एक पूरा इलाज ढूंढ रखा है। कहां गया हमारा, हम्म Jaideep sir syllabus ये इसलिए मैंने बनवाया था, जब जब पढ़ने का मन ना करे अपना चेहरे देखो, सारे रैंक होल्डर दिए हैं। अब आपको बारी, अब आपको रैंक होल्डर बना दूंगा छोटू, अगली बार तुम्हारे फोटो लगाऊंगा मैं यहाँ। <laughs> तो बहुत सारे हैं मेरे बच्चे, तो वो हैं, चलो रैंक वन टू थ्री फोर, ठीक है, चाहे CPO हो, चाहे CGL हो, चाहे आपका CDS हो, ठीक है। ये देखो, इस, ये देखो स्टूडेंट यश ने फर्स्ट अटेम्प्ट में CDS रैंक टू, पहली बार में, पहली बार में बच्चा सोच रहा है CDS होगा, CPO होगा, CGL होगा, ये पहली बार में रैंक ला रहे हैं बच्चे। क्यों? क्योंकि पढ़ने के अलावा कुछ नहीं करते भाई, जी जान लगा के पढ़ने के अलावा कुछ नहीं करते। तो बेटा सिलेबस इसलिए ऐसा बना है, उसके बाद ये मैंने पेज लिखवाया कि पहले बच्चे को वो दिखाई दे, बाद में सिलेबस। अच्छा देखो एक और चीज बताता हूं, अरे छोटू आपको ये ग्रामर का सिलेबस है, हाँ, अब आपको नहीं लग रहा आपका ये स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है, अब आपको पता है वर्ड कैसे बना, अब आपको पता है फ्रेज कैसे बनी, अब आपको पता है क्लोज कैसे बनी, अब आप आहिस्ता आहिस्ता सीख रहे हो सेंटेंस की फॉर्मेशन कैसे होती है, अब आप आहिस्ता आहिस्ता सीख रहे हो पार्ट्स ऑफ स्पीच कैसे पहचानते हैं, अब आप आहिस्ता आहिस्ता सीख रहे हो एक word different parts of speech में यूज होता है, और नाउन सीख रहे हो। तो बेटा मैंने कहा था ना ये जो टॉपिक हैं ये किसके साथ चलते हैं, नाउन के साथ साथ चलते हैं। देख रहे हो किस तरीके से सिलेबस है, इस तरीके से ही my dear ये सिलेबस मैंने आपके लिए रेडी किया, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं मेरे बच्चे आगे और चीजों को जानते हैं। तो you can do what you want, आप कर सकते हैं जो आप करना चाहें, ये चीज यहां पर आपकी आ गई, डन है। आइए अब आपके पास पूरी की पूरी बेटा ये टॉपिक खत्म हो गया, नाउन आइडेंटिफिकेशन खत्म हो गया मेरे दोस्त को। नाउन आइडेंटिफिकेशन, नाउन फ्रेज छाट लिया, नाउन छाट लिया, नाउन फ्रेज छाट लिया, नाउन क्लोज छाट ली, खत्म। नाउन आइडेंटिफिकेशन टॉपिक खत्म। अब नाउन में कौन सा टॉपिक चालू होगा सर? अब नाउन में टॉपिक चालू होगा नाउन के यूज। आप लिखोगे ऐसे लिख लो, use of a noun, use of a noun in a sentence, ठीक है, या how to use a noun in a sentence, एक नाउन को सेंटेंस में कैसे यूज करें, ये डालो, ज्यादा अच्छी हेडिंग लगेगी, ऐसे डालो, how to use, how to use a noun, how to use a noun in a sentence, एक सेंटेंस में नाउन को कैसे यूज करें, how to use a noun in a sentence, एक सेंटेंस में नाउन को कैसे यूज करेंगे सर हम, वो जरा हमें बता दीजिए। How to use a noun in a sentence कैसे, सबसे पहले मैं आप सबको बता दूं, जब my dear students आप नाउन को यूज करेंगे, सबसे पहले आप देखते हैं इसको नाउन एज अ सब्जेक्ट, जो कि प्रोनाउन भी हो सकता है बेटा, as a subject of a verb, verb का सब्जेक्ट। दूसरा नाउन हो सकता है बेटा एज एन object of a verb. एक वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में भी नाउन आप देख सकते हो। अभी एग्जांपल लिखवाऊं इसका। तो नाउन आपको दिखेगा as a subject of a verb और नाउन आपको दिखेगा as an object of a verb. आप उसे ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट की तरह उस नाउन को देख पाएंगे बिंदास। ठीक है जी, बिंदास, डन है। आइए, कैसे हैं गुरुजी, अब इसका जरा विचार, उच्च विचार प्रकट करें। <laughs> देखो बेटा, जब आप ये बोलते हो, देखना मैं क्या करने वाला हूं, राहुल नोज साहिल, राहुल साहिल को जानता है, तो आपने बोला ये नाउन है जो सर सब्जेक्ट है, और ये साहिल जानता है, किसको जानता है? साहिल को, तो ये ऑब्जेक्ट है। सर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पहचानने का बहुत आसान तरीका है बेटा। जब आप एक सब्जेक्ट लिखते हो और फिर आप एक वर्ब लिखते हो, तो सब्जेक्ट होता है जो बेटा इस वर्ब को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, इस वर्ब का मालिक होता है। वर्ब अगर एक्शन है तो उसका कर्ता धर्ता होगा। वर्ब अगर अधिकार दिखा रहा है तो किसका अधिकार? मेरी गाड़ी है मेरी, तो माई आई है कार, मेरे पास गाड़ी है मेरे पास, तो आई सब्जेक्ट हो गया। मैं टीचर हूं तो आई सब्जेक्ट हो गया। तो जो वर्ब को दिखाता है, जो उस वर्ब को रिप्रेजेंट करता है, वो अपने आप में बेटा अपने आप में एक सब्जेक्ट होता है। अगर वो वर्ब एक्शन है तो इसका कर्ता, देखो अब वर्ब मैंने क्या बताया था, वर्ब क्या हो सकती है बेटा? एक्शन हो सकती है। अगर एक्शन है तो आप सबको पता है इसका जो कर्ता धर्ता है, जो इसका डूअर है, जो इसका डूअर है, है ना, कर्ता को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? डूअर, काम को करने वाला, वो इसका सब्जेक्ट होगा। अगर ये पोजेशन है, पोजेशन क्या होता है बता? अधिकार, तो वो अधिकार किसका है? जो उसको होल्ड करेगा, इसका मतलब उसका होल्डर, होल्डर होता है जिसका वो अधिकार है। जैसे I have a car, मेरे पास गाड़ी है, आई सब्जेक्ट हो गया। अगर ये मेरे बच्चे वर्ब हैपनिंग को दिखा रही है, याद है हैपनिंग, किसी चीज के होना, मैं टीचर हूं, आप स्टूडेंट हैं, वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, तो कौन है वो जिसके बारे में आप उसका रिप्रेजेंटेटिव, उसका रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव का मतलब हुआ मेरे बच्चे जो उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। आप एक अध्यापक हैं, मैंने बोला आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक लर्नर हैं, आप उसके बेस्ट फ्रेंड हैं, ये उसका बेस्ट फ्रेंड है, कौन है ये, तो वो उसका सब्जेक्ट हो गया। तो सब्जेक्ट खाली करता नहीं होता है बेटा, वर्ब के हिसाब से। एक्शन है तो उसका कर्ता, पोजेशन है तो उसका होल्डर, और हैपनिंग है तो उसका रिप्रेजेंटेटिव, उसको दिखाने वाला कौन है वो। सर ऑब्जेक्ट क्या होता है बेटा? इस ऑब्जेक्ट होता है जो इस वर्ब को एक्सप्लेन करता है, जो इस वर्ब को एक्सप्लेन करता है। एक्सप्लेन कैसे करेगा? होम मिले थे, किससे मिले थे, या खरीदा था, क्या खरीदा था, किसका रिप्लाई होगा ऑब्जेक्ट में? होम या व्हाट का। बेटा सब्जेक्ट में किसका रिप्लाई होगा? या तो हु का या व्हाट का। बेटा हु क्यों कर दिया सर, what तो व्हाट रहा। अरे बेटा देखो, नाउन क्या होगा? Who, whom, what का रिप्लाई। नाउन क्या होगा बेटा? हु का रिप्लाई। नाउन क्या होगा? व्हाट का रिप्लाई। नाउन क्या होगा? होम का रिप्लाई। तो होम और व्हाट किसमें आ गए? ऑब्जेक्ट में, क्योंकि ऑब्जेक्ट में हु नहीं बोला जाता ना बेटा।
ऑब्जेक्ट में हु नहीं बोला जाता ना, सब्जेक्ट में हुम नहीं बोला जाता क्योंकि सब्जेक्ट है तो who, object है तो हुम, लेकिन व्हाट नहीं बदलता। याद आया लास्ट क्लास यानी कि कल की क्लास में जो पहले हुई हमारी नाउन की पहली क्लास में आपको मैंने ये बात बताई थी। तो ये बनी बात बेटा, सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट, ये बनी, बताइए। ठीक है, अब सर एग्जाम्पल हो जाए गर्मा गर्म। देखो बेटा ये क्या है, सब्जेक्ट, क्यों who, who knows Sahil, Rahul, Rahul knows whom Sahil, object subject, ये इसकी एक्सप्लेनेशन। राहुल जानता है, किसको जानता है, साहिल को जानता है सर, हुआ ना काम आसान। तो बेटा ये चीज आप इस चीज को देखोगे, ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कैसे छाटे जाते हैं, आसान है सर। अब मैंने इसका एक दो एग्जांपल, हाँ लेकिन पता है इसमें अच्छी बात मुझे आपको क्या बतानी थी, अच्छी बात ये बतानी थी बेटा, जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनते हैं, जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनते हैं उसमें ध्यान ये रखिएगा, नाउन फ्रेज भी सब्जेक्ट हो सकती है, नाउन क्लोज भी सब्जेक्ट हो सकती है, नाउन फ्रेज भी ऑब्जेक्ट हो सकती है, नाउन क्लोज भी सब्जेक्ट हो सकती है। इस बात को भूल मत जाना पागल, ये मत सोचना खाली नाउन नाउन घूमेगा वहाँ सब्जेक्ट के रूप में, पागल हो गए हो। आ जाओ देखो ध्यान से सुनना। अब आपने एक छोटा सा जब एग्जाम्पल ये लिखा राहुल नोज साहिल, तो सिर्फ एक नाउन सब्जेक्ट है और एक नाउन ऑब्जेक्ट है, और नाउन सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट होगा तो नाउन फ्रेज और नाउन क्लोज भी तो हो सकती है। कैसे गुरुजी, एग्जाम्पल बताओ। देखो बेटा, अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल इसी का लिखूं तो my best friend, my best friend, हाँ हेल्प्ड, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने हेल्प की थी, हेल्प्ड साहिल, ये लो जी, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने साहिल की हेल्प की थी। ठीक है, चलो आप में से एक नाम ले लेते हैं भाई, हम यश का ले लेते हैं, आप बच्चों में से एक नाम उठाते हैं ताकि बच्चे भी खुश हो जाएँ, हमारा नाम आ गया, ये ले बेटा यश, तेरा नाम आ गया। ठीक है, तो हमने बोला my best friend help Yash, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने यश की हेल्प की थी। बेटा my best friend अपने आप में क्या हुआ, नाउन फ्रेज है ना बेटा, नाउन फ्रेज, अब तो पहचान नहीं आती है। और पुत्र ये नाउन फ्रेज ही किसका काम करने लग रही है, सब्जेक्ट। तो भाई मेरे इंग्लिश का बेसिक भी पढ़ो, खाली चिपका के नहीं। ये वर्ब, ये ऑब्जेक्ट है तो खाली नाउन है, ये तो एक ही छोटा सा ही नाउन है ऑब्जेक्ट, और ये इसका क्या हुआ बेटा, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट भी तो नाउन फ्रेज हो सकती है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट भी नाउन फ्रेज हो सकती है। अगर मैं ये कह दूँ my best friend helped your best friend, अगर यश की जगह भी मैं ये लिख दूँ मेरे बेस्ट फ्रेंड ने मदद की थी, ठीक है, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने मदद की थी, हेल्प्ड your friend, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने तेरे फ्रेंड की मदद की थी, तो अब ये तेरा फ्रेंड ये भी क्या हुआ? नाउन फ्रेज। और ये नाउन फ्रेज क्या हुई? Sir object. Noun phrase क्या हुई बेटा? ऑब्जेक्ट। तो ये क्या हुआ? नाउन, यहां पर क्या हुआ? सब्जेक्ट। वहां पर क्या हुआ? ऑब्जेक्ट। तो ये नाउन फ्रेज क्या बनी? सब्जेक्ट। वो नाउन फ्रेज क्या बनी? ऑब्जेक्ट। क्या कर लोगे भाई, क्या कर लोगे? नहीं क्या कर लोगे बताओ। कहानी आसान या मुश्किल? कहानी बेहद आसान, ठीक है, कहानी बेहद आसान, कोई मुश्किल बात नहीं बेटा। तो my best friend helped your friend, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने मदद की थी आपके फ्रेंड की। <clears throat> Clear है बेटे बच्चे? अब जरा देखें आगे की बात। अच्छा सर, सर आप कह रहे हो नाउन क्लोज भी सब्जेक्ट हो सकती है ऑब्जेक्ट। बिल्कुल बेटा। अच्छा एक बात बताओ, जब आपने ये इतने सारे एग्जाम्पल लिखे, आपको क्या लगता है ये क्या बनने लग रहे हैं? ये ऑब्जेक्ट ही तो थे सारे के सारे, ये ऑब्जेक्ट ही तो थे सारे के सारे। सर कैसे समझाओ तो जरा। देखो बेटा, जब आप ये बोलते थे I know, या मैंने बोल दिया they know, उनको पता है, they know. अच्छा they know Rahul, वो राहुल को जानते हैं, तो राहुल क्या हुआ? नाउन। क्या हुआ? ऑब्जेक्ट। तो एक ऑब्जेक्ट हुआ। They know my best friend, तो my best friend क्या हुआ? नाउन फ्रेज, जो कि इसका ऑब्जेक्ट हुई, ठीक है। लेकिन बेटा अगर मैं ये लिख दूं they know that, याद आया they know that, हाँ he is a thief, उनको पता है कि वो चोर है। अब देखो बेटा, आपने बोला सर ये कंजंक्शन है और ये इसका आगे इसी का ये हिस्सा है, लेकिन बेटा एक बात बताओ, they know, they know what, ये तो ये नाउन क्या बनी थी बेटा? क्लॉज। लेकिन एक बात बताओ, ये नाउन क्लॉज क्या है बेटा? ये क्या है? वर्ब। अच्छा ये वर्ब what का रिप्लाई दे रही है, व्हाट का रिप्लाई, हाँ तो व्हाट का रिप्लाई क्या हुआ? नाउन क्लॉज। और वो किसकी एक्सप्लेनेशन है? वर्ब की। तो ये नाउन क्लॉज किसकी तरह यूज हो रही है? Object of, object of the verb. तो ये इतना बड़ा ऑब्जेक्ट है इसका, समझे? अब ये इतना है, नाउन क्लॉज कंजंक्शन के साथ होगी बेटा। <clears throat> देखा कितना आसान काम हो गया है। इसका मतलब वर्ब का ऑब्जेक्ट नाउन हो सकता है। अब यहां लिखूंगा बेटा, वर्ब का ऑब्जेक्ट नाउन हो सकता है, वर्ब का ऑब्जेक्ट नाउन फ्रेज हो सकती है, और वर्ब का ऑब्जेक्ट नाउन क्लोज हो सकती है। क्यों पड़े हो चक्कर में जब जयदीप सर है तुम्हारे साथ? और यही चीज सब्जेक्ट पर लागू होती है। नाउन का ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट तीनों हो सकते हैं। सर सब्जेक्ट बनाओ, एक बात बताओ बेटा, ध्यान से सुनना, बचपन में एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस खेला है कभी? हाँ सर बिल्कुल खेला है, बिल्कुल खेला है सर। एक बात बताओ, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस में क्या करते थे आप? सर ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते थे गुरुजी।
तो इसमें इतना बड़ा ऑब्जेक्ट जाके सब्जेक्ट बनेगा पागल। एक सेंटेंस मैंने लिखा, ध्यान से सुनना। मैंने बोला that he is a thief, यही कि वो चोर है, यही कि वो चोर है, that he is a thief. मैंने लिखा बेटा that he is a thief, हाँ, is known to them, उनको मालूम है। बताओ what is known to them? Sir ये देखो अब ये क्या आया, कंजंक्शन। ये कंजंक्शन किसका हिस्सा, इसका हिस्सा। So what is known to, what is known to them? Sir यही that he is a thief is known to them. तो मेरे पुत्र ये बन गई नाउन क्लोज, यहां क्या, अरे सब्जेक्ट बन गई मेरे बच्चे। और देखोगे ध्यान से तो ये ऊपर वाले एक्टिव वॉइस का आपके गुरु ने पैसिव वॉइस बना दिया। तारारारा। आप बचपन थोड़ा सा याद है एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस, मैं लेटर लिखता हूं, लेटर मेरे द्वारा लिखा जाता है। तो छोटू ये इसी का तो पैसिव वॉइस है, देखो ये ऑब्जेक्ट आगे जाके सब्जेक्ट बन। इसीलिए मैंने कहा मेरे बच्चे जो नाउन क्लोज है वो सब्जेक्ट भी हो सकती है और नाउन क्लोज जो है वो ऑब्जेक्ट भी हो सकती है। ठीक है, ये चीज है। अभी देखो और भी एग्जांपल लिखो इसके, कॉपी करो यहां तक। अब बताओ बेटा सच में मजा आया कि नहीं आया? हम्म, बस बेटा दो मिनट और चलेगी क्लास आज की, मतलब ये सेशन। ये चीज है, ये इंटरेस्टिंग चीज है। तो सब्जेक्ट भी हो सकती है, ऑब्जेक्ट। इसका मतलब ये जो सारे एग्जाम्पल आपने लिखे सब ऑब्जेक्ट वाले, मैंने बाद में लिखा है ना, देखो ऑब्जेक्ट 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 ऑब्जेक्ट, सारे ऑब्जेक्ट वाले लिखे, सारे ऑब्जेक्ट वाले लिखे। इनको पैसिव बना के आगे पटक दो, सब्जेक्ट सब्जेक्ट सब्जेक्ट। तो यहां पर भी मैंने जानबूझ के क्या लिखा था, object. He bought what I like. लेकिन अगर मैं ये कर दूं बेटा what I like was bought by him, हा सब्जेक्ट बन जाएगा। चलो एक और एग्जांपल लिख देता हूं इसका। डन है बेटा? ठीक है।
डन। तो ये नाउन यूज का हमारे पास पहला पड़ाव हो गया। अब बेटा अगर आप चाहो तो ऐसा देखो, मैंने बोला ही बॉट, उसने खरीदा था, ही बॉट, उसने खरीदा था व्हाट आई लाइक, जो मैं पसंद करता, ठीक है, he bought what I like, ठीक है, या दे ही they play what I like, वो खेलते हैं जो मुझे पसंद है, बस जो भी, he bought what I like, उसने खरीदा था जो मुझे पसंद है। बेटा ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। लेकिन जब आप इसका पैसिव बनाओगे, बचपन याद है थोड़ा, व्हाट आई लाइक जो मेरे को पसंद है, वॉज बॉट बाय हिम, उसके द्वारा खरीदा गया था। बेटा वही चीज अब सब्जेक्ट बन गई, ये डब्बे बना लो। अब ये चीज अपने आप में देखो, इसका सब्जेक्ट बन गई। बताओ जी बेटा, अब आया मजा। तो ये था मेरे बच्चे नाउन का यूज। कितने यूज हो गए नाउन के? दो यूज हो गए। पहला use noun as a subject, दूसरा use noun as an object. अब हम देखेंगे बेटा उसका तीसरा यूज कब? आपके अगले सेशन में। और नेक्स्ट क्लास जो होगी आपकी अगली क्लास, हाँ जी, वो होगी ऑन मंडे। मंडे को, मंडे को कितने बजे बेटा? मंडे को ग्यारह बजे। अब अगली क्लास जो होगी, ठीक है, वो यूट्यूब पर भी लाइव रहेगी, ठीक है, थोड़े टाइम तक ये डेमो के तौर पे चलाएंगे बेटा बच्चों के लिए। Next class on Monday eleven A M.